Hello future chartered accountants, welcome to CA Foundation. इस वीडियो की शुरुआत के हाफ एन आवर आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं बात करने जा रहा हूं कि इस वीडियोस में आपकी क्या अप्रोच रहना चाहिए, किस तरीके से आपको CA Foundation का पेपर वन जो आपका न्यू सिलेबस का अकाउंटिंग किस तरीके से आपको पढ़ना रहेगा। कई क्वेश्चन आपके दिमाग में आते हैं, जैसे कि कौन सा स्टडी मटेरियल रहेगा, क्या वो सफिशिएंट है, क्या हंड्रेड परसेंट सिलेबस हम लोग यहाँ कवर करने वाले। एक कई क्वेश्चन आपके दिमाग में, कई कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो साइंस बैकग्राउंड से आते हैं, वो किस तरीके से पढ़ सकते हो, सारी चीज इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा। सो आप ध्यान से मेरी बात आप सुनते जाएंगे। जो आपका CA Foundation का paper one accounting new syllabus का आपका हंड्रेड मार्क्स का पेपर है, एंड you know it कि पास करने के लिए इंडिविजुअल पेपर में आपको चालीस मार्क्स लगते, तो आपको पास करने के लिए तो इसमें चालीस मार्क्स लगे, लेकिन एग्रीगेट जो आपका होता है that should be fifty percent. अगर आपका चार सौ मार्क्स से टोटल पेपर है तो एग्रीगेट आपके सबके मिला के दो सौ मार्क्स होना चाहिए और इंडिविजुअल पेपर में आपके चालीस मार्क्स होना चाहिए। बट ट्रस्ट मी, एक अकाउंटिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है आप लोग का जिसमें आप लोग अस्सी प्लस आसानी से ला सकते हैं। पास्ट में कई स्टूडेंट्स ने लाए। इनफैक्ट एक स्टूडेंट है Sumit Agarwal, he scored ninety six in CA Foundation के अकाउंट्स में उसने स्कोर किया। एंड ट्रस्ट मी, आप भी कर सकते हो। ये एक बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट है, इवन दो आप बच्चों साइंस बैकग्राउंड से क्यों है, ट्रस्ट मी आप आसानी से अस्सी प्लस नाइंटी प्लस अकाउंट्स में स्कोर कर सकते हो। ओके, सो अब अप्रोच क्या रहेगी? पहली चीज यहाँ पे कुछ स्टूडेंट को लगता है क्या सर हम लोग हंड्रेड परसेंट यहाँ कवर करेंगे? द आंसर इज यस, आपका हंड्रेड परसेंट कवरेज यहाँ पे रहेगा। मैं उसके बारे में बताऊंगा किस तरीके से आपको वीडियोस देखना है, लेकिन ऐसा कोई भी चीज नहीं है जो हम लोग यहाँ पे मिस करने वाले। तो इस सीरीज में आपको सारे जो न्यू स्कीम के सारे चैप्टर्स आप लोग यहाँ पे कवर करेंगे हम लोग, और हर चीज आपको यहाँ पे क्वेश्चंस रहेंगे, उसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस मैं आपको दूंगा। इसके अलावा आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अब इनफैक्ट मैं आपको स्टडी मटेरियल के बारे में बताऊंगा। अगर आपने इसके क्वेश्चन कर ली ना, मोर देन इनफ। उसमें कुछ ऐसे भी क्वेश्चन है, कुछ एडवांस लेवल ऐसे भी क्वेश्चन है, अगर आपने उस लेवल तक सारे क्वेश्चंस कर लिए और मुझे पूरा भरोसा है आप पे, आप आसानी से कर लोगे, बस आप में डिसिप्लिन होना चाहिए। ट्रस्ट मी, आप लोग अस्सी प्लस नाइंटी प्लस अकाउंट्स में स्कोर कर सकते हो। अब जब ये वीडियोस यहाँ पे अपलोड होते होंगे तो अब वीडियोस जब आप यहाँ पे देख रहे हो तो ये वीडियोस कैसे होने चाहिए, आपने प्लेलिस्ट इस आप CA Zubair Khan जो यूट्यूब चैनल है उसका आप सब्सक्राइब कर लेंगे और उसमें आप प्लेलिस्ट में जाना और वहां पे CA Foundation accounts new syllabus के आपको प्लेलिस्ट जो देखी उस प्लेलिस्ट में सीक्वेंस में वीडियोस है। तो आप जब भी वीडियो देखोगे आप तो एक एक करके उसी सीक्वेंस में जाना है। Lecture one, lecture two, lecture three, lecture four, same sequence, आपको सीक्वेंस नहीं तोड़ना है, उसी सीक्वेंस में सारे आपको लेक्चर्स रहना चाहिए और वो लेक्चर के सीक्वेंस में स्टडी मटेरियल, इसके बारे में आगे भी आपसे कहूंगा मैं। तो आपको प्लेलिस्ट में जिस सीक्वेंस में वीडियोस अरेंज है, लेक्चर वन टू थ्री फोर, वैसा ही आपको देखना रहेगा। तो प्लेलिस्ट में जाएंगे आप और वहां से एक एक करके वीडियोस देखते जाएंगे। अब कुछ बच्चों को ऐसा लगता है, साइंस के स्टूडेंट स्पेशली मैं कह रहा हूं, उनको ऐसा लगता है क्या सर हम लोग कर पाएंगे। ट्रस्ट में बेटा, आपने क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ आपका कॉमर्स में नहीं तो आपको अकाउंट्स के बारे में कुछ आइडिया नहीं, बट ट्रस्ट में आप आसानी से 80 प्लस स्कोर कर सकते हो, क्योंकि जब आप लेक्चर से आगे देखोगे तो आपको रियलाइज हो जाएगा कि कैसे स्क्रैच से एक एक चीज मैंने बताया। आपको बहुत मजा आएगा स्क्रैच से आप उसको वीडियोस को जब आप देखोगे स्क्रैच से अकाउंटिंग सब्जेक्ट के बारे में कहा गया, इवन दो आपके लिए न्यू है, आपको अकाउंट्स का ए भी नहीं पता तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आएंगी। तो आप ये मत सोचना कि साइंस वाले स्टूडेंट सर तो क्या हम लोग को ये अकाउंटिंग सब्जेक्ट आपके लिए न्यू होता है। जैसे जो कॉमर्स वाले बच्चे थे जिन्होंने इलेवन ट्वेल्थ कॉमर्स में करे उनके लिए मैथ्स थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, तो आपके लिए उनके लिए वो थोड़ा सा, बल्कि उन्हें थोड़ा पढ़े भी रहते हैं पहले उसके स्कूल में, लेकिन आपके लिए अकाउंट्स एकदम न्यू सब्जेक्ट, बट ट्रस्ट मी आप उसमें आसानी से स्कोर कर सकते हो। आप ये नहीं सोचना कि सर हम लोग साइंस बैकग्राउंड से तो क्या हमसे नहीं होगा, आपसे बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा, सिर्फ आपके सीक्वेंस में वीडियोस देखना रहेगा। ओके, और जो भी वीडियो में मैं इंस्ट्रक्शन दे रहा हूं उस इंस्ट्रक्शन को आपको प्रॉपर फॉलो करना रहेगा। अब उसके बाद आता है स्टडी मटेरियल। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो होती है, आपको दो पीडीएफ दी गई। कौन सी पीडीएफ फॉर्म में ये है बुक, आप हो सके तो इसका प्रिंट ले लेना। ये जो मेन बुक है आपके अराउंड 450 पेजेस की, और ये इसमें सोल्यूशन आपको दिए। तो दो बुक कौन सी, पहली बुक के बारे में मैं आपको कहूँ कि CA foundation accounting new scheme के हिसाब से बुक है। इसमें आपको हर चैप्टर में एक आपको थ्योरी दी हुई है डिटेल में पहले, ठीक है। लेकिन थ्योरी आपको जनरली जब मैं आपको चैप्टर शुरू करूंगा आप ये ऑब्जर्व करोगे कि मैं काफी चीजें जो एक्सप्लेन उसकी करता हूं उसको आपने बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात, और जब आप ये थ्योरी पढ़ोगे आपको बहुत आसान लगेंगी उसमें। तो हर चैप्टर में पहले थ्योरी दी हुई, और फिर जब हम क्वेश्चंस पे आते हैं तो क्वेश्चंस दो कैटेगरी में बटे हुए, एक है आपके क्लास क्वेश्चन और एक है आपके प्रैक्टिस क्वेश्चन। तो क्लास क्वेश्चन तो आपको क्लास में ही मेरे साथ करना रहेगा। तो आपके पास ये दो बुक, एक आपकी ये जो ये वाली बुक है आप लोगों की जो क्लास की बुक रहेगी, जिसमें जिसमें क्लास क्वेश्चंस मेरे साथ ही करना, और रोज मैं होमवर्क दूंगा, उसमें मैं कहूंगा कि क्वेश्चन नंबर प्रैक्टिस दो सेक्शन में बटा हुए, क्लास क्वेश्चन और एक प्रैक्टिस क्वेश्चन। फिर मैं कहता हूं प्रैक्टिस क्वेश्चन का ये आपका होमवर्क है, तो वो आपको होमवर्क करना रहेगा। अब आपके दिमाग में आएगा कि सर प्रैक्टिस क्वेश्चन की क्या सोल्यूशन भी दी है, प्रैक्टिस क्वेश्चन के सोल्यूशन के लिए एक दूसरी बुक दी हुई है। तो आपकी पहली जो बुक है ये क्लास की बुक है, इसमें मैं डिस्कस करूंगा थ्योरी कंसेप्ट सब बात करूंगा, कई चीजें मैं लिखूंगा भी, और उसके बाद आपको क्लास के क्वेश्चन मैं सॉल्व करूंगा और सेम सीक्वेंस, ये चीज अपने दिमाग में बैठा लो, आपने सीक्वेंस नहीं बदलना, जो सीक्वेंस में मैं पढ़ा रहा हूं उसी सीक्वेंस में आपको चलना रहेगा, जो सीक्वेंस में मैं पढ़ा रहा हूं उसी सीक्वेंस में आपको वीडियो देखनी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने जो वीडियोस आपके रहेंगे, जो ये बुक जिस जिस सीक्वेंस में चैप्टर मैंने अरेंज किया वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसी सीक्वेंस में आप लोग चलेंगे। ओके, क्लास के क्वेश्चंस मैं करूंगा तो आपको मेरे साथ करना रहेगा, वही वही सेम सीक्वेंस रहेंगे आपके पास। जब आप इसका प्रिंट आउट लोगे, जो क्लास में मेरा क्वेश्चन नंबर वन, आपका भी क्वेश्चन नंबर वन आएगा, उसी सीक्वेंस में आप चलेंगे। ओके, उसके बाद आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन जो मैं आपको होमवर्क दूंगा तो आप सॉल्व करेंगे, उसका सोल्यूशन के लिए एक दूसरी पीडीएफ है, इसका भी आपने प्रिंट आउट ले लिया, तो आपने यहां पे इसका प्रिंट आउट तो उसका सोल्यूशन आपको यहां पे मिलेगा। अब कई दिमाग में बच्चों की चीजें आ रही, पहले मैं आईसी स्टडी मटेरियल के बारे में कहता हूं। बच्चे कहते हैं कि सर जो न्यू सिलेबस है तो उसके जो आईसी स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन है क्या उसमें कवर है।
सारे क्वेश्चंस में कवर है, लेकिन कभी ये हो सकता है कि एक आध क्वेश्चन कोई मिस हुआ, okay, but trust me, trust me, जिस लेवल के इस बुक में क्वेश्चन है वो बहुत एडवांस क्वेश्चंस भी है, बहुत एडवांस क्वेश्चंस भी है। तो जिस लेवल के क्वेश्चंस है इसमें बहुत एडवांस लेवल के भी, इनफैक्ट जो न्यू चैप्टर आपके न्यू सिलेबस में कुछ जो एडिशन हुआ है आप लोगों के, उन चैप्टर्स के बारे में कहता हूँ, उसमें वो क्वेश्चंस भी आपके स्टडी मटेरियल, ये वाले इस बुक में वो क्वेश्चंस भी है जो आईसीए के स्टडी मटेरियल में उस लेवल के क्वेश्चंस नहीं दिए, उस मतलब उतने हाई लेवल के क्वेश्चन नहीं दिए, वो भी आपके स्टडी मटेरियल में इस वाली बुक में है। सो, वो भी बुक में और लेक्चर में भी आप वो देखोगे। सो ट्रस्ट मी, आपको इसके अलावा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आप एक बार इस बुक के आपने सारे क्वेश्चंस कर लिए, आप कोई भी स्टडी मटेरियल उठाओ, आईसीए के मॉक टेस्ट पेपर ले लो, जो भी आरटीपी, जो भी उसका आप एग्जाम के क्वेश्चन लो, आप आसानी से कर लो। बस इसको आपको अच्छे से कर, करना रहेगा, इसमें सारी चीजें कवर है। फिर प्रीवियस एग्जामिनेशन क्वेश्चंस की बात करूं, आरटीपी रिवीजन टेस्ट पेपर, जो न्यू स्टूडेंट है, आरटीपी एक होता है जो स्टूडेंट हर अटेम्प्ट के पहले एक आरटीपी इश्यू करती है, हर अटेम्प्ट के पहले रिवीजन टेस्ट पेपर, तो उसके क्वेश्चंस में कवर, और कई अदर क्वेश्चन मतलब जो एडवांस लेवल के क्वेश्चन है वो भी इसमें कवर है। अगर आपने ये कर ली ना, ये कर ली, that's it, more than enough. इसमें जो क्वेश्चन प्रैक्टिस वाले क्वेश्चन इसमें देखिए सोल्यूशन के लिए आपके अलग से बुक है, ओके। अब उसके बाद अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपसे कहने जा रहा हूं। कुछ चीजें ऐसी रहेंगी जो आपको आगे इग्नोर करना रहेंगे, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। वो कौन सी चीज इग्नोर कर रहा है मैं आपको बोलूंगा, लेकिन एक चीज ख्याल रखना, you have to write down everything that I am writing in class. जो चीज मैं लिख रहा हूं आपको लिखना रहेगा। आप वीडियोस आगे में देखोगे, देखो बच्चे आगे चल के कमेंट ना करे वीडियोस पे, मतलब कंफ्यूजन ना क्रिएट, इसलिए मैं सारी चीजें आपको बता रहा हूं कि आपकी क्या अप्रोच रहना चाहिए, ठीक है। अब हो आपको हर चीज लिखना, जो मैंने लिखा वो आपको लिखना है, कोई मैं थ्योरी सब नहीं लिखाने वाला हूं, वो थ्योरी सा, सारी की सारी यहां पर है। इनफैक्ट मैं कंसेप्ट बताता हूं और कंसेप्ट को चार्ट फॉर्म में कोई तरीके से बताऊंगा, वो आपको लिखना रहेगा। आप वीडियोस में हो सकता है आगे चल के देखो कि मैं ऐसा कहूंगा कि लिखो मत, क्योंकि वो वीडियोस लाइव क्लास के, लाइव क्लास के थे, तो बच्चों के क्या होता था कि लाइव एक बार क्लास चले हो गई तो बच्चों से कोई मिस ना हो, जब मैं कहता अभी लिखो मत, मेरी बात सुनो पहले। मगर आपके पास पॉज बटन है, आपको जब कोई चीज लिखना है आप पॉज करोगे, स्क्रीन पे आराम से देख के अपने नोटबुक में लिखना रहेगा। कैसे आपको नोटबुक मेंटेन करना उस पर भी मैं कहता हूं। सो ये चीज को अपने दिमाग में बैठा लो, you have to write down everything that I am writing in class. जो भी मैं लिख रहा हूं, जो भी मैं लिखूंगा वो आपको लिखना रहेगा, जो भी मैं लिखूंगा वो आपको लिखना रहेगा। इस चीज को अपने दिमाग में बैठा लो, ठीक है। अगर मैं वीडियो में कह भी रहा हूं आगे कि नहीं आप मत लिखो इसको या मैं पीडीएफ दूंगा, वो लाइव क्लास के वीडियोस थे, ठीक है। तो उन लोगों के लिए था क्योंकि लाइव क्लास चलती है उनसे कुछ मिस ना, आपके पास पॉज बटन है, आप पॉज करके उसको लिख सकते हो। सो इस चीज को आप ख्याल रखेंगे, ओके। आपको ये चीज एकदम ध्यान रखना, हर चीज लिखना है आपको, ठीक है। अब यहां पे मैंने कुछ आगे आप वीडियोस में देखोगे, मैं ये भी कहूं कि मैं पीडीएफ दे दूंगा, तो आपको नहीं, आपको लिखना है। पीडीएफ मैंने आपको दिया हूं, ये क्लास बुक की जो है आपकी और हैंडबुक है, सोल्यूशन की जो आपकी हैंडबुक है, ये दोनों की पीडीएफ है। इसका अच्छा ये कहां से मिलेगी आपको, डिस्क्रिप्शन में एक Telegram चैनल का लिंक दिया, उस Telegram चैनल में आप जाएंगे, ज्वाइन करेंगे तो वहां पे आपको इन दोनों की पीडीएफ मिल जाएंगी। ओके, अब यहां पे <clears throat> यहां पर हम लोग आते हैं, आपको चीजें ख्याल रखना, अच्छी सी बढ़िया से जाके आप आज 400 पेजेस की दो बुक ले लो। कितनी बुक लेना आपको? दो बुक ले लो, 400 पेजेस की, यस 400 पेजेस की दो बुक ले लेंगे आप, ठीक है। अब एक बुक आपने रखना है क्लास क्वेश्चंस की, एक बुक कौन सी रखोगे? क्लास क्वेश्चन की, जो मैं सॉल्व करूंगा, मेरे साथ साथ आपने सॉल्व करना, ठीक है। अब दूसरी आपकी रहेगी प्रैक्टिस क्वेश्चन, जो रोज मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं वो आपको होमवर्क दूसरे नोटबुक में मेंटेन करना रहेगा। अब एक इंपॉर्टेंट चीज है आप लोगों को, एक इंपॉर्टेंट चीज आप लोग की यहाँ पे कि आपने ना जब क्वेश्चन करेंगे, अब बहुत से क्वेश्चंस करेंगे, मैं क्लास में कर रहा हूं, आपको प्रैक्टिस होमवर्क के लिए दूंगा, बहुत से क्वेश्चंस करेंगे, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आप क्लास तो अच्छे से कर लोगे, लेकिन जब रिवीजन की बारी आती है तो कौन से क्वेश्चन, सबसे अच्छा रिवीजन सेल्फ स्टडी, मतलब आपकी खुद के जो मार्किंग करी हुई थी वो सबसे अच्छा रिविजन होता है। तब आप क्या करोगे उस चीज के लिए कि आप लोग जब भी आप क्वेश्चन आप कर रहे हो तो आप ऑब्जर्व करोगे, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा भी होगा कि नॉर्मल, मैं जब आप लेक्चर देखोगे तो नॉर्मली मैंने यहाँ पे जो नॉर्मल चीज लिखना रहता है वो ब्लू या ब्लैक इंक से मैंने यहाँ पे ब्लू या ब्लैक इंक से यहाँ पे लिखा हुआ। लेकिन अब आपको क्या होगा, आप भी यहाँ पे नॉर्मल ब्लू या ब्लैक इंक से उसको लिख लेंगे, लेकिन आप, मैंने रेड कलर यूज किया, न्यू एडजस्टमेंट या कोई कमेंट, कोई न्यू चीज लगती है तो मैं रेड कलर यूज करता हूं। और जरूरी नहीं मैं न्यू चीज कह रहा हूं, आप जो भी क्वेश्चन करता है प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको, आपने देखी कि नई चीज है तो आपने क्या करना, आपने क्या करना कि उसको रेड कलर से हाईलाइट कर देना या मार्क करके रखना। इनफैक्ट मैं आपको यह भी सजेस्ट करूंगा कि आपने हर चैप्टर में एक एलएमएम बना लेना। अब आप कहोगे सर एलएमएम क्या है? That is last minute mastery questions. तो इसमें आपको जो जो लगता है, जैसे आपने कि रेड, आपने देखा कि क्वेश्चन नंबर 1 2 अप्रोच में बता रहा हूं कैसी हो ना, कि आपको रिवीजन में बहुत हेल्प करेगा। अदरवाइज आखिरी में इतना बर्डन हो जाता है चार पेपर का रिवीजन कैसे करो वो नहीं समझ में आता। तो वो मैं बता रहा हूँ कि रिवीजन की आपकी अप्रोच क्या होना। तो आप अभी रेगुलर बैच के वक्त ही आपने रेड कलर से हाईलाइट करें, हर क्वेश्चन सेम नहीं होता। आई मीन टू से कि आपने पहला क्वेश्चन करे तो दूसरे क्वेश्चन में 90% वो सेम होगा, लेकिन 10% कुछ अलग होगा। तो आपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो लेंदी क्वेश्चन आपको लगा नहीं इंपॉर्टेंट, आपने उस सब पे एलएमएम कर दिया। एलएमएम मतलब लास्ट मिनट मास्टरी जो रिवीजन के वक्त देना। ये कोई क्वेश्चन आपको लगा कि नहीं यही पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आपने ऐसे लिखे, फॉर एग्जांपल क्वेश्चन नंबर 3 का पॉइंट नंबर 1, तो मैंने ऐसे लिखा क्वेश्चन नंबर 3 का पॉइंट नंबर 1 आपको देखना है। तो आपको रिवीजन के वक्त ये पता रहेगा कि आपको कौन से क्वेश्चंस रिवीजन करना है। ओके, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने मार्क करके रखे, हाँ ये इंपॉर्टेंट है। अब आप बोलेंगे हम कैसे मार्क करें, आपको खुद को ही समझ में आएगा कि नया पॉइंट है, ये मैंने क्लास में कहूंगा देखो न्यू पॉइंट हाईलाइट करके रखो उसको, तो आपको खुद को समझ में, हाँ सर ने बोले कि हाईलाइट करो न्यू पॉइंट है, तो एलएमएम लिख लेना, एलएमएम लास्ट मिनट मास्टरी, ठीक है। अब इंटर की रेगुलर क्लास में वो सारी चीजें मैं बच्चों को करवा के देता हूँ कि आप यहाँ पे मगर आपको ख्याल रखना है, ठीक है, एलएमएम आप मार्क करेंगे, आपको ये पता रहना चाहिए कि रिविजन के वक्त आपको कौन सी चीज कवर करना है, ठीक है। अब हर चीज में आपको जो कह रहा हूँ बहुत ध्यान से आप सुनोगे, ठीक है। तो अब आपके पास ये क्लास के क्वेश्चन हो गए बेटा और ये आपके प्रैक्टिस क्वेश्चन हो गए। अब आते हैं हम लोग कैलकुलेटर प्लीज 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 आपने एक जो अभी ले लूंगी वही यूज करा, क्योंकि हाथ उसमें बैठ जाता है और स्पीड आ जाती है जब एक ही कैलकुलेटर यूज करना। एक कैलकुलेटर अभी अच्छा सा अगर होगा तो अच्छी बात है, नहीं है तो एक अच्छा सा कैलसी ले लो, ओके, और उसको अच्छे से आप उसी कैलकुलेटर का एग्जाम तक आपने यूज करना। और मैंने आपसे कहा कि नॉर्मल जो मैं लिख रहा हूं उसको नॉर्मल ब्लू इंक या ब्लैक इंक से मैंने लिखा हुआ, और अगर रेड कलर मैंने कहीं यूज करा तो न्यू एडजस्टमेंट या कमेंट, तो आप उसको अपना एलएमएम लिख सकते हो उस चीज को, जहां भी मैं रेड कलर या रेड कलर से मार्क करो या कोई कभी बॉक्स बनाता हूं उसमें कोई नोट लिखा के आपको दूंगा, तो आप देखोगे वीडियोस में, तो इस चीज का आपने ख्याल रखना। एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट, आप लोगों के नोट्स में यहां पर आप लोगों को दिया हुआ है प्लानर। अब आप इस तरह प्लानर क्या है, आपको जो आप अगर देखेंगे जो आपकी फर्स्ट बुक है, जो क्लास की बुक है, उसमें आप देखेंगे यहाँ पे कि देखिए ये प्लानर है। सो आपको it will help you for revision. अब देखो यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है जिसने एटलीस्ट फर्स्ट रिवीजन या सेकंड रिवीजन दो रिवीजन किए तो इजीली सिक्सटी प्लस तो ला ही लेगा। लेकिन यहाँ पे जिसने मुझे जितने नंबर ऑफ रिवीजन आपके बढ़ेंगे, ऐसा लगता है मुझे कि आपके मार्क्स आपके जरूर बढ़ेंगे। सो यहाँ पे आपका प्लानर दिया हुआ है, आप जैसे जैसे रिवीजन करें, और रिवीजन जब आप करोगे तो जरूरी नहीं कि सारे क्वेश्चंस आप करो, अगर आपके पास समय है तो इट्स ओके, अगर आपके पास प्रिपरेशन के लिए सात से छह से सात महीने आठ महीने आपके पास है तो आप कर सकते हो, लेकिन आपने जरूर एलएमएम आपने वहां पे मार्क करके रखें। आप क्लास में आप देखोगे भी मैं कहूंगा ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट कहूंगा, आप मार्क करके और उसको आपको रिवीजन करना रहेगा। तो आपने जैसे फर्स्ट रिवीजन हुआ तो आपने यहाँ पे टिक कर देना फर्स्ट रिवीजन फर्स्ट, जिस चैप्टर में आप लोग की बुक है उसी चैप्टर में सारे न्यू सिलेबस के हिसाब से आपको यहाँ पे मार्किंग करी हुई है, ओके। अब उसके बाद यहाँ पे चैप्टर के first second revision third revision fourth revision fifth revision, इस तरीके से आपको टिक करना रहेगा। तो आप लोगों की इस बुक में प्लानर भी दिया हुआ है कि किस तरीके से आपका जैसे जैसे हुआ उसका आपको प्रॉपर ट्रैक रिकॉर्ड रखना है। अब कुछ चीजें जो आपको ध्यान में रखना है, कौन सी चीज कि आपको कुछ चीजें इग्नोर करना है। आपने सर इग्नोर करना है, हाँ देखो अब ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे, ओके। ये काफी इंपॉर्टेंट चीज मैं आपसे कह रहा हूं क्योंकि आगे चल के कंफ्यूजन आप में ना हो, तो जो चीज मैं कह रहा हूं उसको बहुत ध्यान से आपने सुनना। पहली चीज, आपको जो ये बुक है आप लोग के पास, ये जो बुक आप लोगों के पास है, इस बुक को आप जब प्रिंट कराओगे तो एक चीज ख्याल रखना, जिस सीक्वेंस में वहां पे चैप्टर दिए हुए, जिस सीक्वेंस में चैप्टर आपके सारे चैप्टर्स है, उसी सीक्वेंस में वीडियोस है। पहली चीज आप दिमाग में बैठा लो, जिस सीक्वेंस में आप लोग की बुक एंड वीडियोस आ रहे हैं सेम सीक्वेंस, तो जिस सीक्वेंस में चैप्टर आपको दिए उसी सीक्वेंस में आप लोग को क्या दिए वहां पे आपके लेक्चर सारे उसी सीक्वेंस में, ओके। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। तो आपने बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, आपने बुक प्रिंट कराया, आपने जिस सीक्वेंस में आपकी बुक है उसी सीक्वेंस में सारे चैप्टर, उसी सीक्वेंस में आपको सारे चैप्टर्स देखना रहेगा। अब आपको क्या चीज इग्नोर करना है वो अब आप मेरी बात ध्यान सुनेंगे। चैप्टर नंबर और पेज नंबर, आप बोलेंगे ऐसा क्यों? देखो आपको ये जो मैंने बुक बनाया ये न्यू सिलेबस के हिसाब से बुक बनाया, लेकिन न्यू सिलेबस और ओल्ड सिलेबस में क्या फर्क था? न्यू सिलेबस में सिर्फ आप लोगों के कुछ चैप्टर्स ऐड हो गए थे और कुछ चैप्टर हट गए थे। अब जैसे बोनस एंड राइट इश्यू एक आपका चैप्टर है, redemption of preference share, redemption of debenture, dissolution of partnership firm और आपका Accounting from incomplete record जो मैंने हाईलाइट किया, ये चैप्टर आपके न्यू सिलेबस में ऐड हुए, कुछ चैप्टर्स हट भी गए यहाँ से। अब ये थे आपके सीए इंटरमीडिएट में, इस पे भी अभी मैं आऊंगा। तो सीए इंटरमीडिएट पे तो अब आप फाउंडेशन लेवल पे आ गए, तो आपके पास जो वीडियोस उसी सीक्वेंस में, फिर चाहे इंटर के फाउंडेशन उसी सीक्वेंस में आपके, जिस सीक्वेंस में न्यू सिलेबस में आप लोगों की ये जो आपको बुक दी हुई है उसी सीक्वेंस में सारे वीडियोस आप लोग के हैं। तो आपको बस उस सीक्वेंस में वीडियोस देखना रहेगा। अगर मैंने कहीं पेज नंबर, आपका जो भी पेज नंबर मेरे पास जो नोट्स है और पेज नंबर को ये चैप्टर नंबर हो सकता है कोई अलग हो, लेकिन आपको फिक्र नहीं करना है, आपने इसको इग्नोर कर देना। अगर वीडियो में मैं बात करूं, वीडियो में अगर मैंने बोला चैप्टर नंबर 8 है, हो सकता है आपके इसमें चैप्टर नंबर 9 हो, हो सकता है, जस्ट इग्नोर। अगर मैंने वीडियो में कुछ ऐसा चैप्टर नंबर 8 का आपके इसमें 9 है, जस्ट आपको इग्नोर करना है उस चीज को। ये पेज नंबर मैंने कहा 48 है, हो सकता है आपका 58 हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आपके जो वीडियो, मैं फिर से कह रहा हूं, जिस सीक्वेंस में आपके वीडियोस है उसी जिस सीक्वेंस में आपके बुक में चैप्टर दिए उसी सीक्वेंस में आपके चैप्टर्स है, आपके लेक्चर है। तो आपको कुछ भी नहीं, बस आपको बुक प्रिंट कराना है, सीक्वेंस में एक एक फर्स्ट चैप्टर सेकंड चैप्टर चलने दो और उसी सीक्वेंस में आपके वीडियोस वहां पे है, तो उसको आपको नहीं, बस आपको भी कंफ्यूजन ना क्रिएट हो। अगर मैंने चैप्टर नंबर या पेज नंबर, हो सकता है कि वीडियो में मैंने कहते वक्त मैंने कहा 48 पेज नंबर, हो सकता है कि आपके पास जो बुक है उसमें 58 होगा, इट्स ओके। लेकिन जो वीडियो आ रहे और जो आपके पास बुक है वो वीडियो सारे एक ही सीक्वेंस में है। अब इस चीज को आपने इग्नोर कर देना अगर मैंने वीडियो में आगे कहा, ठीक है। अब जो चैप्टर आप लोगों के ऐड हुए न्यू सिलेबस में, वैसे यहाँ पे 100% सिलेबस कवर है, ठीक है, लेकिन जो चैप्टर आपके ऐड हुए that is redemption of debenture, dissolution of partnership firm, accounting from incomplete records, और यहां पे redemption of redemption of preference shares, redemption of preference shares, okay, redemption of preference shares and bonus and right issue, bonus and right issue, okay, bonus and right issue. अब आप ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। वैसे रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स में जब आईसीए ने रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर आपका इंटर लेवल का फाउंडेशन लेवल पे लेके आई, और बोनस एंड राइट इशू, इसमें कुछ जो वहां पे तो एग्जैक्टली वैसा ही यहां पर है। अब क्या हुआ, ये जो तीन चैप्टर आप लोगों के हैं यहाँ पे, कौन से तीन चैप्टर सर? जो redemption of debenture, dissolution of partnership and accounting from incomplete record, ये इंटर में ही थे आप लोग के पहले, लेकिन न्यू सिलेबस में फाउंडेशन में आप लोग के चैप्टर्स आए। अब इन चैप्टर्स में क्या हुआ कि जो इंटर में थे फाउंडेशन पे आए, लेकिन कुछ चीजें फाउंडेशन में आपको माफ कर दी गई। आपने बोले सर माफ कर दी गई, हाँ, तो कुछ जैसे उसमें टॉपिक से, अब उसमें सब मतलब चैप्टर के अंदर कुछ और कंसेप्ट थे, जैसे ओन डिबेंचर, अभी ओन डिबेंचर क्या उसका भी भूल जाओ, आपके सिलेबस में नहीं है, तो ये आपको उसने ओन डिबेंचर करके एक पॉइंट था, वो क्या है कि फाउंडेशन लेवल पे वो नहीं है। फिर उसमें conversion into a company and amalgamation of firm करके कंसेप्ट था, डिसोल्यूशन पार्टनरशिप है, वो आप लोग के सिलेबस में नहीं। रेशियो से रिलेटेड कुछ फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करते थे, वो भी आपके सिलेबस में नहीं है।
सो, मैंने आपको जो बुक बनाया बिल्कुल वैसे ही बनाया जितना आपको पढ़ना है। तो आप लोगों की बुक से ओन डिबेंचर वाले पॉइंट्स हटा दिए गए जो आपके नहीं है सिलेबस में, आई मीन टू से, जो आपके अमलगमेशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म हो गया, कुछ रेशियोज वाले क्वेश्चन है वो आपके सिलेबस में नहीं है, तो वो ऑब्वियसली आप लोगों की जो ये बुक है उसमें नहीं है। मैं जो बात कर रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट, इस बुक में कुछ भी ऐसा नहीं जो आपको नहीं पढ़ना, आपको सारी चीजें पढ़ना है, आपको सारी चीजें इसकी पढ़ना रहेगा और वही चीज मैंने ऐड किया जो आपको पढ़ना है, ना इससे एक ज्यादा ना एक कम। जो बुक है बस इस बुक को आपको पूरी पढ़ना रहेगा, ना एक ज्यादा ना एक कम, ठीक है। अब जो वीडियोस आएंगे, मैं बार बार इस चीज पर, इस पे एम्फेसिस करो, जो वीडियोस आएंगे वो भी वही रहेंगे जो आपके बुक में क्वेश्चंस रहेंगे। तो जो बुक में क्वेश्चंस रहेंगे वही रहेंगे आप लोगों के, समझे आप चीज। तो आपको ये चीज है नहीं, तो आप obviously you don't have to worry, जो वीडियोस भी आएंगे उसमें ये चीज रहेंगी ही नहीं जो आपके सिलेबस में नहीं है, वो आपको पढ़ना ही नहीं है क्योंकि। सो अब यहां पे आपको इस तरीके से आपको यहाँ पे बस आपको क्या करना है कि आपको ये फॉलो करना है, ये जो आपका बुक जिस फॉर्म में उसी फॉर्म में आपके लेक्चर से, ना इससे एक ज्यादा पढ़ना है ना इससे एक कम पढ़ना है। बस आंख बंद करके आई मीन टू से हंड्रेड परसेंट आप ट्रस्ट करो। आपको जो इनफैक्ट इसमें जो कंटेंट मैंने जो चैप्टर ऐड, कई बच्चों के डाउट सर वो इंस्टीट्यूट के मटेरियल क्वेश्चन, हाँ क्वेश्चन कवर है, लेकिन कभी एक दो क्वेश्चन नहीं भी होगा, ट्रस्ट मी वो बहुत ईजी क्वेश्चन होंगे, इसलिए मैंने नहीं कंसिडर करूंगा। एंड ट्रस्ट मी जो लेवल के क्वेश्चन हम लोग क्लास में करेंगे वो बहुत ज्यादा हाई भी रहेंगे, एडवांस लेवल के भी क्वेश्चंस रहेंगे, तो you don't have to worry. आपको कुछ भी मतलब just you have to follow the, ये बुक का आपको फॉलो करना है और इन लेक्चर्स का आपको फॉलो करना रहेगा। In fact you don't have to worry. Institute ने जो redemption of debenture, dissolution of partnership firm, जो न्यू चैप्टर्स ऐड करी ना, ये इंटर के जरूर करे, लेकिन इसमें इतना ना शोर मचाने की जरूरत नहीं कि अरे बहुत डिफिकल्ट है, बहुत डिफिकल्ट। ट्रस्ट मी, जब आप ये लेक्चर्स देखोगे आप बोलोगे ये तो इतना ईजी है, क्योंकि उसमें कुछ है ही नहीं, उसमें कुछ डिफिकल्ट वाला पार्ट था वो आपके सिलेबस से हट दी, हटा दिया गया, मतलब उस चैप्टर्स में कुछ कंसेप्ट तो इंस्टीट्यूट ने नहीं कवर करी आपके फाउंडेशन लेवल पे। तो बहुत अच्छी बात है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, आप सिर्फ इस जो लेक्चर्स की सीरीज को आपको फॉलो करना रहेगा, जो मैंने इंस्ट्रक्शन दिया इस इंस्ट्रक्शन का आप फॉलो करेंगे। आप जो Telegram चैनल का लिंक दिया है वहां पे आप ज्वाइन करो और ये पीडीएफ डाउनलोड करके सबसे पहले जाके आप प्रिंट ले लो और बढ़िया सी आज मार्केट में जाओ, फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड पेजेस की दो नोटबुक लो और आप फाउंडेशन की अपनी तैयारी शुरू करो। I know that ये जब आप CA Foundation लेवल पे आते हैं बहुत सपने लेकर हम लोग आते हैं, आप लोगों की बहुत चीजें आप लोगों के दिमाग में रहती है। And trust me, and trust me, क्या बहुत ही ना अभी छोटे बच्चे, नन्हे मुन्ने बच्चे तो आपके ट्वेल्थ पास रहते हो अभी आप लोग, ये फर्स्ट ईयर कुछ हो गए, तो कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो इलेवन ट्वेल्थ में अभी से प्रिपरेशन करना चाहते हो, तो आप बिल्कुल इस सीरीज को आप देख सकते हो। आपका फाउंडेशन की तैयारी इलेवन ट्वेल्थ के साथ में आप लोग की हो जाएगी। तो आप अभी बहुत छोटे बच्चे हो, आप बहुत उम्मीद लेके आते हो, सच कह रहा हूँ, बहुत उम्मीद लेके आते हो, बहुत सपने लेके आते हो कि हाँ कि हम लोग को भी सीए एक दिन बनाए। And trust me you can become a chartered accountant. लेकिन ये जो इंस्ट्रक्शन में इस, इस CA Foundation लेवल की हम लोग बात करें सब्जेक्ट की, यू कैन स्कोर, स्टूडेंट्स ने लाए है छियानवे तक स्टूडेंट ने स्कोर कर, नाइंटी के ऊपर कई स्टूडेंट, अस्सी के ऊपर ढेरों बच्चों ने स्कोर, और आप भी कर सकते हो। इवन तो आप साइंस बैकग्राउंड है आपके इलेवन तो भी आप इसको कर सकते हो। आपको इस वीडियोस को फॉलो करना रहेगा और आपके जो भी फ्रेंड्स हैं, जो भी फ्रेंड्स हैं जो CA foundation level पे, आप उनको जरूर ये सीरीज के बारे में सजेस्ट करिएगा ताकि वो भी इसके बेनिफिट ले सके। ओके, एंड ट्रस्ट में आप जब वीडियोस आगे देखोगे तो आपको रियलाइज होगा जो कंटेंट आप देखने जाओगे, ट्रस्ट में आप बेस्ट कंटेंट देखने जा रहे हो, ट्रस्ट में तो आप बेस्ट कंटेंट देखने जा रहे हो, तो जो वीडियोस आप लोग आगे देखने जाओगे अभी ये इसमें आपको इसके अलावा कोई भी और चीज पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी। जो भी आपके फाउंडेशन लेवल के फ्रेंड्स हैं आप उनको इस सीरीज को जरूर रेकमेंड करा करें ताकि वो इसका बेनिफिट ले सके। And all the best for your CA foundation. आपके यहाँ पे जर्नी शुरू होती है, मेरा काम यहाँ पे खत्म होता है और अब आप लोग की जर्नी शुरू होती है। Once again all the best for your CA foundation. तो सबसे पहले आज इंट्रोडक्शन के बारे में बात करते कि भाई <clears throat> यहाँ पे अकाउंटिंग होती क्या है, या हम ये कहना चाहिए कि अकाउंटिंग क्यों करी जाती, क्या चीज है। अब ध्यान से आप सुनेंगे, हर इंसान, every individual, every individual perform some kind of, some kind of economic activity. What do you mean by कि हर इंसान कोई ना कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी में इन्वॉल्व होता है। हर इंसान, मैं एक छोटे से शुरू करता हूं और हम लोग जाएंगे बड़े बड़े बिजनेसमैन के। आज मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीजें, जैसे अदानी ग्रुप की जो लेटेस्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ना, फाइनेंशियल ईयर आपका 21-22 का, या अदानी ग्रुप का फाइनेंशियल स्टेटमेंट है आपका जो उन लोग की थर्टी फर्स्ट मार्च 22, मतलब फाइनेंशियल ईयर 21-22 का, उसके बारे में बात करूंगा मैं। हम लोग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बारे में भी कुछ बात करेंगे, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस किस तरीके से क्या रहता है उन लोगों का, क्या अकाउंटिंग क्यों जरूरी है वो आपको समझ में आएगा। कुछ एनजीओ के बारे में भी मैं आपसे बात करूंगा और सारी चीजें हम लोग <clears throat> अभी इंपॉर्टेंट, अभी आपको कुछ भी लिखना नहीं, अभी भी नहीं लिखना, मैं आपको खुद बोलूंगा। मैं शुरू करता हूं बड़ी स्मॉल पार्ट। पहला कि जो सैलरीड पर्सन रहता है, ठीक है, और ये जो रिपोर्ट्स है ना, ये रिपोर्ट्स भी मैं आप लोग को पीडीएफ फॉर्म में शेयर कर दूंगा। ये एनुअल रिपोर्ट जो आप लोग अदानी ग्रुप की है या आप लोग ये मिनिस्ट्री ऑफ <coughs> फाइनेंस के बारे में रिपोर्ट है, तो जस्ट फॉर योर नॉलेज इसकी भी पीडीएफ मैं आपसे शेयर कर दूंगा। ओके, अभी बस आपको लिखना कुछ नहीं, आपको सिर्फ मेरी बात ध्यान से सुनना है। आपके में से कुछ पेरेंट्स आप ऐसे होंगे, किसी के पेरेंट्स होंगे जो लोग जॉब करते होंगे, या किसी के पेरेंट्स होंगे क्या करते होंगे, बिजनेस करते होंगे। तो जो जॉब करते वहां से शुरू करते, धीरे धीरे करके एक एक चीज हम कवर करेंगे। सो मैंने कहा <clears throat> सपोज हमारे एग्जाम्पल में हम लेते कि कोई बिजनेसमैन है, ठीक है, कोई बिजनेसमैन है, पहले एक पहले सैलरीड वाले की बात कर लेते हैं, ठीक है, ये सैलरीड वाला बंदा है, अब ये जॉब करता है। हर इंसान की लाइफ में कुछ इनकम होती है, कुछ क्या होते हैं, एक्सपेंस होते हैं। सो इसकी भी यहाँ पे कुछ इनकम होगी, इनकम होगी और साथ में क्या होंगे, कुछ खर्चे होंगे। तो अगर मैं यहाँ पे सोचूं क्या इनकम होगी, कोई एक सैलरीड पर्सन है, हर कोई ये चाहता है बिजनेसमैन, स्पेशली भी बिजनेसमैन पे आऊंगा, लेकिन अकाउंटिंग की मैं बात करूं तो हर कोई, हर कोई अपने रिकॉर्ड्स रख सकता है। फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन जो होते, कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी में इन्वॉल्व होता है उसे लिख सकता है, उसे रिकॉर्ड कर सकता है। तो इन क्या रिकॉर्ड करेगा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, दो तरह की, एक है इनकम और एक क्या होते हैं एक्सपेंसेस। तो एक सैलरीड पर्सन की मैं इनकम के बारे में बात करूं तो इनकी क्या इनकम होगी, इनकी एक इनकम होगी जो इनको सैलरी मिली। सेकंड कुछ अदर इनकम भी हो सकती, जैसे कि इन्होंने बैंक में पैसा रखे तो उस पर क्या मिला, इंटरेस्ट मिला। तो एक सैलरीड पर्सन है, वो जॉब पे जाता है, उसे सैलरी मिलती है, वो उसकी इनकम हुई। और कुछ अगर एग्जाम्पल के तौर पे इंटरेस्ट है, सब अदर इनकम, कोई बैंक में पैसा जमा करे तो उस पर क्या मिला, इंटरेस्ट मिला। लेकिन ये क्या, ये इसको कहां खर्च करते होंगे, तो ये खर्च कहां पे करते होंगे, एग्जाम्पल के तौर पे हो सकता है अगर ये रेंटेड घर है तो ये हाउस रेंट पे करते होंगे। बहुत से खर्चे, एग्जाम्पल बच्चों के एजुकेशन पे, है ना, बच्चों के एजुकेशन पे खर्च करते होंगे। थर्ड आपके एग्जाम्पल घर की ग्रोसरी लाना है, उसके बाद घर का इलेक्ट्रिसिटी बिल आया, इलेक्ट्रिसिटी बिल आया, ओके, आ, कुछ लोन लिए तो रीपेमेंट ऑफ लोन है, या घर बनाना है तो घर कंस्ट्रक्शन के लिए घर खर्चा। तो यहां पे ये क्या चीज है बच्चों, ये आप लोगों की यहाँ पे सैलरीड पर्सन, इनकी कुछ क्या है इनकम, कुछ एक्सपेंस। तो ये तो इकोनॉमिक एक्टिविटी में इन्वॉल्व है। कैसे इकोनॉमिक एक्टिविटी में इन्वॉल्व है यहाँ पे, इकोनॉमिक एक्टिविटी में यहाँ पे ये इन्वॉल्व है कि कुछ इनके पास पैसा आ रहा है, इनकी जो इनकम है, और क्या करे उसको खर्च कर रहे। तो वैसे तो देखा जाए इन रिकॉर्ड करना, जो भी फाइनेंशियल एक्टिविटी है में आप इन्वॉल्व है उसको आपने रिकॉर्ड करना, पैसे की लेन देन को लिखना, ये अकाउंटिंग होती है। अब इसको डिटेल में मीनिंग देखेंगे, लेकिन पैसे की जो लेन देन करे इकोनॉमिक एक्टिविटी उसको क्या करे, लिखना। मगर जरूरी नहीं कि हर इंसान इसको लिखे, ये जरूरी है कि हर इंसान इसको लिखे, नहीं जरूरी नहीं है, लेकिन चाहे तो हर इंसान लिख सकता है। फिर चाहे वो छोटा सा कोई गरीब इंसान भी हो, ये बहुत पैसे वाला भी हो, कोई भी इंसान अपने हिसाब किताब लिख सकता है। एक लिखने का एक तरीका होता है अकाउंटिंग में, तो उन हिसाब किताब को लिख सकता है। लेकिन जनरली इन हिसाब किताब को लिखना कौन प्रेफर करता है, लिखने को जो अकाउंटिंग का जो तरीका होता है जनरली इसको प्रेफर करते हैं बिजनेसमैन। क्यों बिजनेसमैन प्रेफर करते वो इसीलिए करते क्योंकि वो ये चाहते कि हर बिजनेसमैन ये चाहता है कि हमारे बिजनेस में हमको कितना प्रॉफिट हुआ और कितना क्या हुआ, लॉस हुआ। हर बिजनेसमैन ये जानना चाहता है कि हमको प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। अब यहां पे अगर मैं कहूं सैलरीड पर्सन चाहे तो लिख सकता है, लेकिन जनरली वो अकाउंटिंग नहीं करता, मोटा मोटा हिसाब किताब लगता है कितना पैसा आया कितना गया। प्रॉफिट फाइंड आउट कौन करता है, बिजनेसमैन करता है। तो बिजनेसमैन बारीकी से हर ट्रांजैक्शन को, हर हिसाब किताब को लिखता है। तो हम सेकेंड एग्जाम्पल हम लोग लिखते हैं यहाँ पे जो हमारा है, मैं कहता हूं कोई बिजनेसमैन है, ठीक है, बिजनेस की बात करते, ये सब्जेक्ट इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको हर स्टेज में सब्जेक्ट पढ़ना है। आप लोगों को बच्चों CA Foundation लेवल पे, CA Foundation लेवल पे ये हंड्रेड मार्क्स का पेपर है, principle and practice of accounting. जब आप लोग सीए इंटरमीडिएट पे जाओगे, जो सेकंड स्टेज है सीए की, उसमें भी आप लोगों को वहां पे ये सब्जेक्ट है अकाउंट्स आपका, वहां पे तो दो है हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के। ग्रुप वन में हंड्रेड, वहां पे दो ग्रुप होते हैं, टोटल आठ पेपर है, आठ में से दो अकाउंट्स के पेपर है। तो आपको CA Foundation पे आपको हंड्रेड मार्क्स का पेपर पढ़ना है, सीए इंटरमीडिएट पे दो सौ मार्क्स का अकाउंट पढ़ना है, और सीए फाइनल पे कितने मार्क्स का पढ़ना है आप लोग को, फिर हंड्रेड मार्क्स का एफआर नाम से बुलाते हैं फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, वहां पे फिर आपको हंड्रेड मार्क्स का पेपर है ये। तो अकाउंट्स आपकी हर स्टेज पे आपका साथ छोड़ने वाला नहीं है। तो मैं सेकंड पॉइंट पे आता हूं, लेकिन उसके पहले इस चीज को अपने ध्यान में रखेंगे बड़ी बारीकी से हर चीजों को। और ऐसा CA Foundation ऐसा कोई बहुत भारी नहीं है, लेकिन अब सिर्फ क्या चीज रिक्वायर है आप लोग से, डिसिप्लिन। डिसिप्लिन आपसे बहुत उम्मीद करी जाती है कि आप डिसिप्लिन हो, रेगुलर क्लास में रहो, जो चीजें मैं कह रहा हूं उसको बहुत ध्यान से आप सुनते जाएंगे। ओके, अब हम लोग आते हैं सेकंड, और कौन इन हिसाब किताब को, इकोनॉमिक एक्टिविटी को लिखना चाहता हूं, और कौन होता हूं जो लिखना चाहता हूं बच्चों, बिजनेसमैन बिल्कुल लिखना चाहता हूं। क्यों बिजनेसमैन लिखना चाहता हूं? क्योंकि वो चाहता है कि भी हमारे बिजनेस का परफॉर्मेंस कैसा है भाई, प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है, उसको पता रहना चाहिए। तो मैं सेकंड एग्जांपल यहां पे लेता हूं, एग्जांपल के तौर पे कोई बिजनेस हम ले लेते हैं डोमिनोज, ठीक है। <coughs> अब मैं बात करता हूं, ये डोमिनोज वाला है, ये एक बिजनेसमैन, और वो बिजनेस चाहता है कि उसके बिजनेस को क्या है, उसको पता रहे कि उसके बिजनेस में कितना प्रॉफिट हुआ और कितना लॉस हुआ। तो वो अपनी इनकम को लिखेगा और अपने एक्सपेंस को लिखेगा और उससे वो पता लगाएगा कि भाई मेरे को प्रॉफिट हुआ कि मेरे को लॉस हुआ। अब मैं वहां पे कहता हूं कि उसने यहां पे, उसने यहां पे जैसे कि कुछ इनकम कहते हैं, ठीक है, इसने सपोज यहां पे इसकी इनकम हुई, इसने कुछ इसकी कोई इनकम हुई, तो ये इनकम एग्जाम्पल के तौर पे इसने यहां पे कुछ सेल्स हुआ, कुछ क्या हुआ, सेल्स हुआ। इसने एग्जाम्पल, ऐसे तो बहुत सेल्स होता होगा, एग्जाम्पल के लिए मैं लिख रहा हूं, सपोज इसका सेल हुआ कितने का हुआ, पांच लाख रुपए का सेल्स हुआ। तो मैंने आपसे कहता हूं यहाँ पे सपोज इसका सेल्स एग्जाम्पल पांच लाख रुपए का सेल्स हुआ। अब इसके पास पांच लाख रुपए इसकी इनकम हो गई, मगर इसके खर्चे भी तो हुएंगे, है ना। तो इस इनकम में से मैं एक्सपेंस माइनस करता हूं तो मेरे को प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ वो पता चलेगा। सो मैंने कहा इसमें से माइनस करेंगे हम लोग, क्या माइनस करेंगे, एक्सपेंसेस। तो इसमें से एक्सपेंसेस मैंने क्या कहा, मैंने कहा एक्सपेंसेस को क्या करो, इसमें से माइनस करो। अब जब एक्सपेंसेस को हम लोग यहां पे क्या करने लगे, <clears throat> माइनस करें, एग्जाम्पल के तौर पे कौन कौन से खर्चे हुएंगे, एग्जाम्पल के तौर पे रॉ मटेरियल कुछ लगा होगा यहाँ पे ना, कुछ उसने खरीद के लेके आएंगे, ये आपको आ, सेल्स कर रहे हैं आप, तो आपने वो डोमिनोज पिज्जा, अब डोमिनोज का पिज्जा है ना, मुंह में पानी आ रहा है, तो उन लोगों ने बनाने के लिए कुछ चीजें खरीद के लाएंगे उसको, तो जैसे ब्रेड लगती है ना, बटर लगता है, जो भी चीज लगती है पिज्जा बनाने में, वो चीजें, पनीर भी तो लाएंगे, जो भी चीजें उसमें लगती है उन लोगों ने लेकर आए, तो कुछ यहाँ पे उसको बनाने के लिए आपने कुछ परचेस करके लाए, तो आपने सपोज परचेस करे 3 लाख रुपए का उसमें खर्चा हो गया, तो टोटल आपको सेल्स हुआ 5 लाख का, खर्चा अभी तक कितने का, 3 लाख। सपोज रेंटेड प्लेस है तो आपने रेंट पे करे, कितने का रेंट पे करे, एग्जाम्पल के तौर पे आ, मैं कहता हूँ यहाँ पे ये फिगर एक काम करो, इसको 50 लाख कर देते हैं, ओके, और इसको 30 लाख कर दो, ओके। सो ये 30 लाख रुपीस का आपने उसमें परचेज करा। अब रेंटेड जगह तो आपने सपोज वहां पे रेंट 2 लाख रुपए रेंट पे करे। अब इमेजिन करो, आप सोचो वो डोमिनोज में आप गए, आपने वहां पे देखे कितने वहां पे लोग काम करते। अब वो जो लोग काम करते उनको आप क्या देते, जो डोमिनोज वाला क्या देता होगा, जो काम करते हैं वर्कर, उनको सैलरी देता होगा। तो यहां पे उसका एक खर्चा सैलरी, ऐसे बहुत खर्चे होते हैं, मैं एग्जांपल्स लिख रहा हूं सिर्फ यहाँ पे। फॉर एग्जाम्पल 4 लाख रुपए उसने सैलरी दिया, मगर वहां पे आपने देखी बड़ी अच्छी से लाइट्स लगी हुई होती है डोमिनोज में, और वहां पे क्या होगा, डोमिनोज लाइट्स लगी हुई रहती है, इलेक्ट्रिसिटी का एसी लगा होता है, इलेक्ट्रिसिटी का क्या आएगा, बिल आएगा। तो इलेक्ट्रिसिटी का उसका खर्चा एग्जाम्पल के तौर पे इलेक्ट्रिसिटी कितने का इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा हुआ आपका, 3 लाख रुपए का क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा हुआ। तो एग्जाम्पल ऐसे खर्चे बहुत से होंगे, लेकिन यहां पे आपने, मैंने टोटल मेरी इनकम कितनी हुई, 50 लाख रुपए। खर्चे अगर मैं देखूं वो उस इनकम में से 50 लाख रुपए में से मैं माइनस करता हूं एक्सपेंस 30 lakhs minus 2 lakhs minus 4 lakhs minus 3 lakhs, तो कितना हुआ है ये 11 लाख रुपए, 11 लाख रुपए यहां पे हमारे बचे। तो ये 11 लाख रुपए क्या हुए, प्रॉफिट। सो ट्रांजैक्शन क्या चीज होती है, ये जो आपके यहाँ पे सेल्स हुआ, ये जो सेल्स हुई और ये जो यहाँ पे इनकम और ये जो एक्सपेंसेस हुए, कि जो भी बिजनेस डीलिंग जिसको आप मेजर कर सकते हो और एक्सप्रेस कर सकते हो मॉनिटरी टर्म में, उसी को हम ट्रांजैक्शन कहते हैं। लेन देन, सेल्स में क्या हुआ, लेन देन क्या होता है आगे हम और डिटेल में आएंगे, लेकिन क्या चीज होती है, give and take, give and take. मैं यहां पे कहता हूं कि जो 50 लाख रुपए का सेल्स हुआ, इस डोमिनोज वाले ने सर्विस, इस डोमिनोज वाले ने वो गुड्स उसको पिज्जा दिए कस्टमर को और उसके बदले में पैसा ली, तो गिव एंड टेक हो रहा है। तो आप उसको उसके बदले में पैसा लिए, तो मॉनेटरी टर्म में जो भी डीलिंग को आप मेजर कर सकते हो उसी को हम क्या कहते हैं, ट्रांजैक्शन कहते हैं। परचेस करें आपने ब्रेड ये सब खरीद के लाए कहीं से, तो उसके लिए पैसा, आपको ब्रेड मिली आपने पैसा दी। रेंट हुआ तो आपको सर्विसेज दिए, रेंट मतलब आपको जगह यूज करने दी तो उसके बदले में आपने पैसा दी। वर्कर उन्होंने काम किए तो उसके बदले में हमने उनका पैसा दिया। इलेक्ट्रिसिटी हमने कंजम्पशन की इलेक्ट्रिसिटी का, उसके बदले में हमने पैसा दी। तो कोई भी, मैं यहां लिख देता हूं, a business Dealing measure and expresses in terms of in terms of money is called transaction. उसे क्या कहते हैं? ट्रांजैक्शन कहते हैं। अब इस डिफरेंस को समझना बच्चों, जो आपका प्रॉफिट आया 11 लाख रुपए का, क्या वो कोई ट्रांजैक्शन नहीं सर। एक ये, ये जो 11 लाख रुपीस आया उन ट्रांजैक्शन के कॉन्सिक्वेंस है, तो क्या प्रॉफिट को भी लिखना पड़ेगा, है ना। उस, उन ट्रांजैक्शन के जो ऊपर ट्रांजैक्शन इनकम और एक्सपेंस का, उसका कॉन्सिक्वेंस है। मतलब a happening as a consequence of transaction, transaction, a result is called event. तो इसे क्या कहते हैं कि उन ट्रांजैक्शन की वजह से ही तो प्रॉफिट हुआ, तो इसे क्या कहते हैं? इवेंट कहते हैं। A happening as a consequence of transaction की वजह से ये प्रॉफिट हुआ, तो इसको भी हम बुक्स ऑफ अकाउंट में लिखते, इसे भी लिखते। तो ये बिजनेसमैन, अगर हम, हम यहाँ पे बात करें डोमिनोज की, मैंने बात की, ऐसे कई बिजनेसमैन होंगे, तो बड़ा बिजनेसमैन, ऐसे कई छोटे छोटे अपने इर्द गिर्द ही देखना, आप जहां रहते हो वहां पे इमेजिन करो एक छोटा सा किराना शॉप होगा, आप जाते होंगे वहां पे, वो भी तो चाहता होगा कि उस बिजनेस में कितना प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ जानना चाहता हूं। आप इमेजिन करो, आप आसपास जो भी चीजें होती है आप लोग छोटे छोटे दुकान आप जहां रहते होंगे उस सोसाइटी के पास, उस एरिया में कितनी दुकानें होंगी, कितने छोटे छोटे बिजनेसमैन होंगे, आपकी सिटी में कितने बड़े बड़े बिजनेसमैन होंगे, ऐसे इंडिया में कितने बड़े बड़े बिजनेसमैन, दुनिया में कितने बड़े बड़े बिजनेस, फिर चाहे वो छोटा बिजनेसमैन हो कि फिर चाहे बड़ा बिजनेसमैन, हर बिजनेसमैन ये जानना चाहता है at the end of the year कि मेरा प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, मुझे पता लगे। आप इमेजिन करो कैसे पता लगाता हूं ये प्रॉफिट और लॉस को कि मुझको प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, वो कैसे पता लगाता हूं बिजनेसमैन, उसको रिकॉर्ड करके, उसको लिख के, लिखे बाद ही पता चलता होगा कि मेरे को प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। तो यहां पे ये जो अकाउंटिंग होती है, हिसाब किताब को लिखना, वो कैसे लिख <coughs> वो कैसे लिखते, क्या तरीका होता है, उसको अपन बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन ये बिजनेसमैन भी जानना चाहता हूं कि मेरा प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। इसी तरह ऐसे कई लोग हैं जो जानना चाहते, मगर एक सैलरीड पर्सन था, फिर हमने देखे कि बिजनेसमैन हो, लेकिन फिर छोटा हो कि बड़ा बिजनेसमैन हो। अब मैं आपको दिखाता हूं, ये अदानी ग्रुप जो इंडिया के सबसे जो रिचेस्ट पर्सन है, अदानी, उनका अगर यहाँ पे बोले, उनकी कंपनी का ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट कौन से साल का फाइनेंशियल, इसकी पीडीएफ मैं आपसे शेयर कर दूंगा, कौन से साल का, for the year ended 31 March 2022। तो फाइनेंशियल ईयर 2021-22, कॉमर्स वालों को बताऊंगा, साइंस स्टूडेंट फाइनेंशियल ईयर में अकाउंटिंग ईयर 1 जनवरी टू 31 दिसंबर नहीं रहता, अकाउंटिंग में हमारा ईयर रहता है 1 अप्रैल से लेके 31 ऑफ मार्च। तो वो मार्च में खत्म हो रहा है, मतलब 1 अप्रैल 2021 से शुरू और 31 मार्च 2022 को खत्म हुआ। अब आप इमेजिन करो, ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपके सामने दिख रहा है अदानी ग्रुप का, इमेजिन करो बच्चों, यहां पे जब मैं देखता हूं यहां पे, तो मुझे यहां पे दिखता है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, ये रहा रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, ठीक है, थोड़ा सा मैं जूम करके बताता हूं आपको, ये रहा रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। आप देखो यहाँ पे ये कितना यहां पर है। सर बोलेंगे तो बहुत कम है, इतना सा सेल है अदानी का, ये सेल्स है 69,420.18। अरे बस इतना सा सेल हुआ फाइनेंशियल ईयर 21-22 में, बस इतना सा। ये जो फिगर्स है ना आपकी, बस इतना फर्क है करोड़ में। किसमें फिगर्स आप लोगों की? करोड़ में। तो आप खुद सोचो, अदानी जो इतना बड़ा बिजनेसमैन, जो इंडिया का सबसे रिचेस्ट पर्सन, उसका जो सेल हुआ 69,420 करोड़, उत-, करोड़ सा, उतने करोड़ का सेल हुआ। वो कैसे वो बिजनेसमैन इतना सेल हुआ? आप इमेजिन करो, वो जो अदानी ग्रुप है, is it possible for them कि आप उसको, उसको सारी की सारी चीजें याद रहे, याद रहती होंगी? इतना नहीं, कितने ट्रांजेक्शन होते। तो इस पे मैं वापस आऊंगा, अभी हम यहां पर और आगे डिस्कस करते हैं, लेकिन वो क्या ग्रुप के लिए पॉसिबल है? नहीं। तो हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए, फिर वो छोटी ऑर्गेनाइजेशन हो कि बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हो, हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए आपको लिखना जरूरी होता है उन ट्रांजेक्शन्स को, उन हिसाब किताब को, ताकि हमको ये पता लगे कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ। कभी हमने उधारी में बेचते या उधारी में खरीदते, क्रेडिट सेल क्रेडिट परचेज, तो क्या किसी से पैसा लेना है, उधारी में हमने बेचे तो पैसा लेना है, उधारी में अगर हमने कोई चीज खरीदी तो हमको पैसा देना है। तो ये सब कब चीजें पता रहेंगी, 2 4 5 10 ट्रांजेक्शन याद रह सकते। कई ट्रांजेक्शन तो क्या हमारे लिए पॉसिबल है क्या? नहीं। तो एक हमने देखी सैलरीड पर्सन चाहे तो हिसाब किताब वो भी लिख सकता है, लेकिन वो उतना इंटरेस्टेड नहीं रहता। बिजनेसमैन ज्यादा इंटरेस्टेड रहता है, क्योंकि उसको क्या फाइंड आउट करना है, उसको ये फाइंड आउट करना है कि उसका प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। ओके, सारी चीजें समझ में आ रही, ध्यान से अभी कुछ भी नहीं लिखना है, सिर्फ आपको मेरी बातें ध्यान से सुनते जाना है। ओके, कौन कौन सी सिटी से आप लोग यहाँ पे कमेंट करो, यहाँ पे आपको चैट बॉक्स में ऑप्शन दिया हुआ है कि आप मेरे को बताओ कौन कौन सी सिटी से आप लोग हैं। ओके, तीसरा जो मैं आपसे बात करना चाह रहा हूं यहां पे, और कौन लिखना चाहता हूं अपने हिसाब किताब। ओके, कह रहा है दिल्ली, कैलकाटा, मुंबई, ओके, जयपुर, इंदौर, गुड, ओके, लखनऊ, Kolkata again, very good, Noida, good, चलो ठीक है, वेरी गुड, बहुत अलग अलग जगह से सब। अब ध्यान से सुनते जाएंगे बेटा। तो थर्ड और मैं कहूं तो और कौन लिखना चाहता हूं इन हिसाब किताब को, तो मैंने कहा सर एक होती है हमारी Non-profit ऑर्गेनाइजेशन। मैं ये सोचता हूं कि Non-profit ऑर्गेनाइजेशन ये क्यों लिखना चाहता हूं, Non-profit ऑर्गेनाइजेशन, इनकी क्या इनकम होती है, इनका क्या है, इनकी इनकम क्या होती है Non-profit ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम लोग बात करें, <coughs> ओके, Non-profit ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम लोग बात करें, इन लोगों की क्या इनकम होती होगी, ठीक है, ध्यान से, ये एक Non-profit ऑर्गेनाइजेशन, इनकी इनकम क्या होंगी, इनकी इनकम होंगी भाई कि लोग इनको डोनेशन देते हैं। आपने देखे, मैं आपको एक, एक Non-profit ऑर्गेनाइजेशन की अभी आपको बैलेंस शीट बताऊंगा, इन हिसाब किताब जो ऑडिट रिपोर्ट आपको बताऊंगा अभी थोड़ी देर में, ठीक है, अभी ध्यान से सुनो। तो कोई ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ पे, Non-profit ऑर्गेनाइजेशन है कोई, तो ये ऑर्गेनाइजेशन इनकम क्या होती है कि ऑर्गेनाइजेशन जो होती है हमारी Non-profit ऑर्गेनाइजेशन का मोटिव ये नहीं होता प्रॉफिट कमाना। तो आप बोलेंगे सर जब प्रॉफिट कमाना उनका मोटिव है ही नहीं तो फिक्र की क्या बात है, उनको तो प्रॉफिट नहीं कमाना है, तो वो क्यों हिसाब किताब अपना यहाँ पे लिखते होंगे, वो क्यों हिसाब किताब यहाँ पे लिखते होंगे, उनको तो प्रॉफिट कमाना मोटिव ही नहीं है, तो हिसाब किताब लिखने की जरूरत नहीं। जरूरत है, क्योंकि इनकम जो होती है इन लोगों की इनकम कौन सी होती है, जो इनको डोनेशन मिलता, जो इनको लोग डोनेशन देते, वो इनकी इनकम होती है। अब आप खुद सोचो बच्चों, जो इनकी इनकम है वो क्या है, डोनेशन। तो जिन्होंने भी डोनेशन दिए वो जरूर ये चाहेंगे कि भाई हमने डोनेशन आपको दिए, हम जानना चाहते कि उसको आपने खर्चा कहाँ किया। तो जब भी तो आपका कोई ऑर्गेनाइजेशन पे ट्रस्ट आता है कि भाई उनको डोनेशन दे के नहीं दे, जो सीरियसली ऑर्गेनाइजेशन काम करती सोसाइटी के लिए, उनको आप डोनेशन देना चाहोगे तो भाई कैसे पता चलेगा कि प्रॉपर वो एक्सपेंसेस वो रिकॉर्ड करते, इनकम एक्सपेंस रिकॉर्ड करते, प्रॉपर यूटिलाइज करते, जब वो उस चीज को लिखेंगे फिर उसको ऑडिट भी होता है बाद में, तो जिस चीज को लिखेंगे जब अपने को पता चलेगा। तो इसीलिए ये Non-profit ऑर्गेनाइजेशन इवन इनका प्रॉफिट कमाना मोटिव नहीं है, लेकिन इनको भी हिसाब किताब रखना होता है कि इनकम कितना हुआ, एक्सपेंस कितना हुआ और इनके खर्चे कौन से होते हैं। अब अलग अलग Non-profit ऑर्गेनाइजेशन होती है, अलग अलग Non-profit ऑर्गेनाइजेशन होती है और अलग अलग एरिया में वो Non-profit ऑर्गेनाइजेशन काम करती है। जैसे कि अगर मैं एग्जांपल के तौर पे आपसे कहूं तो मैंने आपसे कहा अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन अलग अलग एरिया में क्या करती हो, काम करती है। ओके, कुछ ऑर्गेनाइजेशन होती है वो ह्यूमन राइट्स के लिए काम करती है, कुछ ऑर्गेनाइजेशन होती है जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन के लिए काम करती है, ओके, कंज्यूमर प्रोटेक्शन के लिए काम करती है, कुछ ऑर्गेनाइजेशन एजुकेशन के लिए काम करती है, कुछ ऑर्गेनाइजेशन आप लोगों के हेल्थ सेक्टर में काम करती है, एक्सेट्रा।
है ना। अब यहाँ पे अलग-अलग ये Non-profit ऑर्गेनाइजेशन होती है और वो पर्टिकुलर एरिया को बढ़ाने के लिए, है ना, बढ़ाने के लिए क्या करती है वो ऑर्गेनाइजेशन आप वहां पे स्पेशलाइज उसमें खर्च करती है। कुछ ऑर्फेंस के लिए कम करती है, कुछ ओल्ड एज होम चलाते उन लोगों के रहते। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन होती है इनके पैसा इनको आता है डोनेशन और उसको क्या करते, खर्च करते। मैं आपको ऑडिट रिपोर्ट बताता हूं, एक Non-profit ऑर्गेनाइजेशन है गुंज करके। अब यहाँ पे उसके ऑडिट रिपोर्ट आप वैसे डिस्कस करेंगे, पहले हम सारे पॉइंट्स कवर कर ले। जैसे कि ये एक Non-profit ऑर्गेनाइजेशन है। अब यहाँ पे Non-profit ऑर्गेनाइजेशन की जैसे कि ये काम करते है रूरल एरिया में जनरली ऑर्गेनाइजेशन काम करती है। तो यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए उन लोगों ने जो जगह रूरल कम्युनिटीज को यहाँ पे जैसे यहाँ पे रूरल उन्हें डेवलपमेंट के लिए, रोड्स के लिए, है ना, फिर वहां पे आपको दे fencing in boundary wall, bridge, community hall, bus stand, ऐसे कई चीजें लोग बनाते। क्यों? अपलिफ्ट करने, उन रूरल डेवलपमेंट, रूरल एरिया को अपलिफ्ट करने के लिए क्या करते, ये Non-profit ऑर्गेनाइजेशन उसके लिए काम करता है। तो इसके ऑडिट रिपोर्ट हम देखेंगे, लेकिन उसके पहले कुछ और मुझे आपसे बातें करना है, फिर मैं अदानी और फिर ये जो आपका Non-profit और इनके ऑडिट रिपोर्ट्स पे मैं आता हूं आगे, और फिर गवर्नमेंट के बारे में बात करेंगे हम। तो ये Non-profit ऑर्गेनाइजेशन को भी इसका मतलब जरूरी होता है इन चीजों को लिखना। अब अगर अकाउंटिंग वही चीज होती कि इन सारी चीजों को लिखना, इन सारी चीजों का इन फाइनेंशियल इकोनॉमिक एक्टिविटी में एक सैलरीड पर्सन भी इन्वॉल्व है, एक बिजनेस भी, बिजनेसमैन भी इन्वॉल्व है, एक Non-profit ऑर्गेनाइजेशन भी इन्वॉल्व है। और अगर हम देखा जाए ऐसे एक और एग्जाम्पल जो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा, example number four, example number four जो कि गवर्नमेंट है। तो मैं कहता हूं गवर्नमेंट जो है, तो गवर्नमेंट भी क्या फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में यहाँ पे इन्वॉल्व होती है, इकोनॉमिक एक्टिविटी में क्या गवर्नमेंट भी आती है? यस, ध्यान से अब आप देखेंगे। ओके, मैं कहता हूं ये जो गवर्नमेंट, इनके लिए क्यों ऐसा होता होगा कि पैसे इनको होना, क्यों इनको कंट्री रन करना है, तो जो भी रूलिंग पार्टी रहती इस कंट्री को चलाना, इंडिया हमारी इतनी बड़ी कंट्री, इस कंट्री को रन करना है तो कहां से पैसा आता होगा? आप सोचो, सोचो कि कहां से पैसा आता होगा। आप इमेजिन करो कि पैसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो चलाती है, ये हमारी कंट्री को जो चलाती है, वो पैसा कहां से आता होगा? गवर्नमेंट का मेजर रेवेन्यू है टैक्सेस से, वो टैक्स कलेक्ट करती है हम लोगों से। अब उसकी इनकम की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे इनकी गवर्नमेंट की इनकम मैं कहूं तो इसकी इनकी इनकम क्या होंगी? इनकी जो मेजर इनकम है वो कौन सी हमारी टैक्स, टैक्स का कलेक्शन करते, तो अलग अलग टैक्स होते, वो आगे आप जब इंटर में जाओगे तो वहां पे पढ़ोगे, लेकिन टैक्सेस कलेक्ट करते, हम जो कमाते उसका कुछ हिस्सा गवर्नमेंट को देते, एक डायरेक्ट टैक्स, इनकम टैक्स कहते हैं इसको, और जो हमारा प्रॉफिट होता है उसका कुछ हिस्सा गवर्नमेंट को देते हो, प्रॉफिट होता है उसको डायरेक्ट टैक्स है। अब ये इनकम टैक्स एक होता है, उसके बाद आपने जीएसटी तो जरूर सुनोगे, जो गुड्स परचेज सेल होता है उस पर जीएसटी रहता है, तो वो जीएसटी भी हमको गवर्नमेंट को देना होता है। तो गवर्नमेंट इस तरह के टैक्सेस कलेक्ट करती है। हम लोग टैक्सेस क्या करती है, कलेक्ट करती है। अभी टैक्सेस कलेक्ट करती है तो आप सोचो ये कोई छोटा मोटा ऑर्गेनाइजेशन भी नहीं है, गवर्नमेंट को तो पूरी कंट्री को रन करना है। जब पूरी कंट्री को रन करना है तो आप सोचो कि टैक्स कलेक्शन का हिसाब किताब लिखना जरूरी है कि नहीं? जरूरी है, क्योंकि कैसे पॉसिबल है कि हम लोगों को ये सारी चीजें गवर्नमेंट को या, याद नहीं रह सकता। इतने ट्रांजेक्शन, इतना कलेक्शन होता है। अभी मैं आपको रिपोर्ट्स बताऊं, ये रिपोर्ट मैं आपको थोड़ी देर में शेयर करूंगा। Ministry of finance, government of India, ministry of finance के रिपोर्ट मैं आपको बताता हूं थोड़ी देर में, मैं सारी रिपोर्ट्स मैं आपको बताऊंगा। अब ये गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से टैक्स कलेक्शन करती है, एग्जांपल के तौर पे मैंने आपको इनकम टैक्स हो गया, जीएसटी होती है। तो अब गवर्नमेंट के एक्सपेंसेस भी तो कितने होते हैं, गवर्नमेंट के एक्सपेंसेस भी है। एक्सपेंसेस की बात करो तो गवर्नमेंट जो पैसा है कलेक्ट करती है उसको खर्चा भी बहुत है। जैसे कि अगर मैं आपसे कहूँ, गवर्नमेंट, आपने देखा गवर्नमेंट के कॉलेजेस होते हैं, स्कूल्स होती है, तो यहाँ पे ये एजुकेशन के ऊपर गवर्नमेंट को पैसा खर्च करती है, बहुत खर्च होता है। मैं एग्जांपल्स आपको दे रहा हूँ कुछ। हेल्थ के अपने गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स, जितने आप सोचो, इमेजिन करो, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज है कनेक्ट करना, इस चीज को आप ध्यान से सुनो, ठीक है। तो मैं आपसे कहता हूं कि गवर्नमेंट और किस चीज पे कर, खर्च करती है, हेल्थ केयर पे, हेल्थ केयर पे खर्च करती है। और क्या कहते हैं आप लोग यहाँ पे, डिफेंस, कितना मेजर खर्चा होता है डिफेंस के ऊपर गवर्नमेंट खर्च करती है, ठीक है। उसके बाद और गवर्नमेंट क्या खर्च करती है आप लोग के, डिफेंस हुआ। उसके बाद हम लोग देखें कि जो रोड ट्रांसपोर्ट के ऊपर, रोड आपने देखे, रोड्स के ऊपर डैम देखता, कंस्ट्रक्शन जो होता है इतना गवर्नमेंट करती है, तो इन चीजों पे खर्चा होता है। तो गवर्नमेंट की अगर हम बात करें तो उसका रेवेन्यू कौन सा है, कुछ एग्जांपल्स लिखो मैं। टैक्स का कलेक्शन करें, खर्चे को भी बहुत एजुकेशन के ऊपर, सिक्योरिटी के ऊपर, डिफेंस के ऊपर होता है, और उसके बाद आप लोग रोड्स कंस्ट्रक्शन के ऊपर होता है, हेल्थ केयर के ऊपर खर्चा होता है। इतने सारे हमारे क्या होते हैं, खर्चे होते हैं। तो गवर्नमेंट की अगर बात करें तो ये उन टैक्स कलेक्शन और ये करते इतने एक्सपेंस। अब आप इमेजिन करो बच्चों, ये मैंने तो बात की, ठीक है, ये आपने इतने सारे और, तो फिर चाहे वो छोटा ऑर्गेनाइजेशन हो, छोटा सा बिजनेसमैन हो या बड़ा बिजनेसमैन हो, सबके सब इकोनॉमिक एक्टिविटी में क्या होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे, आपने यहाँ पे देखे कि फिर चाहे सैलरीड पर्सन हो, फिर डोमिनोज वाला बिजनेसमैन हो, और फिर चाहे आपका Non-profit ऑर्गेनाइजेशन हो, या फिर मैं बात करूं गवर्नमेंट की बात करूं, हर कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो रहा है। तो ये हर कोई चाहते हैं कि इन सारी चीजों को लिखना जरूरी है। अब आप खुद सोचो, हम लोग बात करते हैं, अगर आप खुद सोचिए यहाँ पे कि कोई जैसे क्यों ये, क्यों ये लिखना जरूरी होता है, तो मैं इमेजिन करता हूं यहाँ पे कोई ऐसा बिजनेस जहां पे बहुत सारे आइटम्स होते, तो मेरे दिमाग में यहाँ पे डी मार्ट आया था। क्या आया मेरे दिमाग में? डी मार्ट। अब आपके सामने ये डी मार्ट है, ठीक है। अब मैं सोचता हूं कि डी मार्ट है आप खुद इमेजिन करो इसमें कितने कस्टमर्स आते हैं डेली, है ना। वो 15 अगस्त के, है ना, या आप ऐसे कोई हॉलीडे रहते जब उनका कुछ वहां पे डिस्काउंट, खचाखच खूब भीड़ रहती, खूब भीड़ रहती, जगह नहीं, है ना। एक बार चले गया था, जब से मैंने सोच लिया था भैया नहीं जाना ऐसे दिन वहां पे, इतनी भीड़ रहती वहां पे, इतनी भीड़ रहती डी मार्ट। अब आप इमेजिन करो इस डी मार्ट में कितने, इस डी मार्ट में अगर हम लोग बात करें कितने कस्टमर्स आते होंगे डेली, है ना, थाउजेंड्स ऑफ कस्टमर, यहां पे थाउजेंड्स ऑफ कस्टमर डेली, हजारों कस्टमर्स यहां पे आते हैं। ओके, अब आप खुद इमेजिन करो इसका हिसाब किताब करना, यहां पे थाउजेंड ऑफ कस्टमर भी आ रहे, और अगर आप यहां पे देखोगे तो यहां पे आपको नंबर ऑफ आइटम्स, हजारों कस्टमर भी थाउजेंड है और प्रोडक्ट भी हजारों प्रोडक्ट, वहां पे जो कितने प्रोडक्ट्स रखे हुए रहते, हजारों प्रोडक्ट्स रखे रहते। अब आप खुद इमेजिन करो कि इज इट पॉसिबल, मैं आपसे पूछता हूं, is it possible, is it possible to remember, to remember all those transactions? क्या ये पॉसिबल है क्या वो सारे के सारे ट्रांजैक्शंस को हम लोग याद कर रखें? क्या हमारे लिए is it possible to remember all those transaction, क्या हमारे लिए पॉसिबल है क्या वो सारे के सारे ट्रांजैक्शंस को हम लोग याद करके रखें? पॉसिबल नहीं है। आप बताओ एज ए ह्यूमन बीइंग क्या पॉसिबल है कि हजारों लाखों हो रहे यहाँ पे ट्रांजैक्शन रोज के, कई थाउजेंड्स ऑफ कस्टमर आ रहे, वो वहां पे चीजें खरीद रहे, है ना, ये लोग सेल कर रहे, कोई प्रोडक्ट कितने, ये शैम्पू में 10 वेराइटी रहती है वहां पे, है ना, पचासों चीजें वहां पे, खाने के अलग अलग आइटम रखे हुए, कितनी सारे आइटम्स रहते हैं, एग्जाम्पल्स दे रहा हूं। तो क्या ये पॉसिबल है हम लोगों के लिए एज ए ह्यूमन बीइंग कि सारे नंबर ऑफ आइटम्स को याद रहे? बताओ मेरे को, आप यहाँ पे लाइव चैट पे लिखो, क्या आप याद रख सकते हो कि इतनी क्वांटिटी आई, इतना उसका रेट था, इतने में बिका, उस पर इतना टैक्स था, ये इंसान का इनाम था जिसको हमने बेचे, ये सारे एक बोल रहा है ऐसे हजारों लाखों ट्रांजेक्शन्स होते, हिसाब के होते, लेन देन। Is it possible as human being? आप बताओ। नो नो नो। तो स्टूडेंट्स कहते हैं नहीं सर ये पॉसिबल नहीं है हमारे लिए, याद रखना, ठीक है। सो यहां पे not possible, not possible, not possible to remember, to remember all those transactions as human being. हमारे लिए पॉसिबल नहीं है सारे ट्रांजैक्शंस को याद रखना। अगर याद रखना पॉसिबल नहीं है तो क्या करना पड़ेगा, आप खुद सोचो। याद करना, ह्यूमन बीइंग रिमेंबर, उसको सारी की चीजें याद रहे, दिमाग में फिट रहे, अपने को याद रहेगा क्या? नहीं रहेगा ना, ठीक है, याद नहीं रहेगा तो क्या करना चाहिए सर? लिखना चाहिए, सही बात है। It means, it means, it means we have to record it. इसका मतलब हमको इसे लिखना चाहिए, हमको उसको लिखना चाहिए। लेकिन ये क्वेश्चन अराइज होता है कि मैं कह रहा हूं कि हमें उसको लिखना चाहिए, कैसे लिखेंगे भाई? आप बोलते हो उसको रिकॉर्ड करना चाहिए क्योंकि एज ए ह्यूमन बीइंग हम उसको याद नहीं रख सकते, तो उसको लिखना जरूरी है। इसका मतलब व्हाट इज रिकॉर्ड, एक क्वेश्चन अराइज होता है सर। आप बोल रहे रिकॉर्ड करो, तो मैं आपसे पूछता हूं रिकॉर्ड का मतलब क्या? रिकॉर्ड का मतलब होता है something in writing. What do you mean? आपने कहा व्हाट इज रिकॉर्ड, आपने बोले कि रिकॉर्ड करो, तो मतलब रिकॉर्ड करना मतलब क्या? क्योंकि एज ए ह्यूमन बीइंग मैं याद नहीं रख सकता, तो क्या बोला गया उसको क्या करो, रिकॉर्ड करो। तो what is record? Record means, record means something in writing. कोई चीज रिकॉर्ड मतलब कोई रिकॉर्ड समथिंग इन राइटिंग। अब मैं कहता हूं कि आपने बोले कि something in writing, so what do you mean by something? आप बोलते, मैंने बोला कि लिखना जरूरी है, तो बोले लिखने का मतलब क्या होता है, लिखना मतलब क्या? तो बोले कुछ समथिंग इन राइटिंग, कुछ लिखा हुआ है। रिकॉर्ड मतलब क्या? तो मैंने बोला रिकॉर्ड <coughs> रिकॉर्ड करो, मतलब रिकॉर्ड मतलब क्या? समथिंग इन राइटिंग, राइटिंग में रिकॉर्ड करो। तो फिर मेरे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन ये अराइज होता है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये अराइज होता है, एक मिनट, नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे सामने होता है व्हाट टू रिकॉर्ड। समथिंग का मतलब आप बोले कुछ रिकॉर्ड करो, भाई क्या रिकॉर्ड करो? आपने बोले कि कुछ रिकॉर्ड करो, मेरे सामने ये आता है क्वेश्चन कि भाई क्या रिकॉर्ड करूं, है ना? आपने बोले कुछ रिकॉर्ड करो राइटिंग में, मतलब क्या रिकॉर्ड करूं? तो वो ट्रांजेक्शंस, वो हिसाब किताब, वो लेन देन जिसको आप मेजर कर सकते हो, जिसको आप क्या कर सकते हो, मेजर कर सकते हो, किसमें? मॉनेटरी टर्म्स में, है ना, मनी में मेजर कर सकते हो, उसको हम ट्रांजेक्शन कहते हो, लेन देन को। फिर ट्रांजेक्शन और इवेंट्स, इवेंट्स मैंने आपको बताया था, वो ट्रांजेक्शन की वजह से कॉन्सिक्वेंस, जैसे प्रॉफिट हुआ तो प्रॉफिट क्यों हुआ? क्योंकि वो ट्रांजेक्शन है तो इसलिए वो प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो ट्रांजेक्शन और इवेंट्स और जो फाइनेंशियल नेचर की, जो किस नेचर की, फाइनेंशियल नेचर की, financial nature to be recorded, तो जो फाइनेंशियल नेचर के हैं ट्रांजैक्शन और इवेंट्स, उसको क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। तो क्या फाइनेंशियल नेचर की चीज ही रिकॉर्ड कर सकते हैं? मेरे ऑफिस में <coughs> एक लड़का है, बहुत ऑनेस्ट है, रितेश नाम है उसका, बहुत ऑनेस्ट है, बहुत ईमानदारी से सब <coughs> चीजें उसको मैं बोलता हूं कि प्रॉपर करो, ठीक है, प्रॉपर वहां पे लिख करता है। जैसा भी मैं लेक्चर ले रहा हूं आपका, तो मैंने उसको बोल के आया कि मेरी क्लास खत्म होगी, उसके जब तक ये कोई काम करके रखना, तो उसको कुछ मैं टैक्स का कोई भी चीज वहां पे दू ये करके रखना, ये सारी चीजें, ये नोट्स का कुछ बोला कि करके रखना, उसको मैंने बोला। उसका बड़ा अच्छा नेचर है। मैंने उसको बोला अभी मैं यहाँ पे क्लास मेरी खत्म होगी सिक्स थर्टी को, मैं जाऊंगा, मैं उससे पूछूंगा, मेरे को बोलेगा हाँ सर मैंने करके रखा हूँ। बड़ा अच्छा नेचर, बड़ा रिस्पेक्टफुली बात करता है, तमीज का, ईमानदार है, ऑनेस्ट है। तो क्या मैं उसकी ये अच्छाई, ईमानदार है, नेचर बड़ा अच्छा है, बड़ा अच्छा नेचर है, क्या उसको भी रिकॉर्ड करूंगा? ना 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 सर, रिकॉर्ड करना है समथिंग इन राइटिंग, और वो क्या होना चाहिए, फाइनेंशियल नेचर का होना चाहिए। अरे भाई पैसे का लेन देन है, उसको मैं लिखूंगा सिर्फ, उसका नेचर अच्छा, मुझे क्या करना है उससे। अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूं मैं, भाई फाइनेंस के, कॉमर्स के पॉइंट ऑफ व्यू मुझे क्या करना है, उसका नेचर अच्छा है, उस अच्छा है तो मैं क्या रिकॉर्ड करेंगे उस नेचर को? नहीं, हम वही चीज रिकॉर्ड करते जो कौन से नेचर की होती है, हमारी फाइनेंशियल नेचर की जो चीज होती है उसी को हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे रिकॉर्ड करते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पे सबसे पहले चीज कि वो रिकॉर्ड होना चाहिए, that should be something in record कर, हमको क्या कर, we have to record it. तो क्या रिकॉर्ड करो, कैसे कैसे, what to, what is record, क्या होता है रिकॉर्ड का मतलब, something in writing. What do you mean something in writing? जो फाइनेंशियल नेचर के उसको हम लोग यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे। फिर उसके बाद मैं कहता हूं आपको फोर्थ पॉइंट यहाँ पे, फोर्थ पॉइंट यहाँ पे why to record, why to record, क्यों लिखना चाहिए। मैंने जैसे आपसे कहा हर बिजनेसमैन ये चाहता है कि उसको इंफॉर्मेशन मिले, प्रॉफिट हो को लॉस। जो बिजनेसमैन नहीं है, सैलरीड पर्सन भी इवन दो, तो वो भी चाहेगा, अगर चाहते कि इंफॉर्मेशन रहे, पैसा कहां से आया कहां गया, उसका हिसाब किताब रहे। So to get more information, to get more information and the performance, to get more information about the performance. तो हमें क्यों चाहते कि वो रिकॉर्ड्स को लिखे फाइनेंशियल नेचर के सारे, क्यों लिखना चाहते? क्योंकि हम जानना चाहते कि परफॉर्मेंस कैसा हुआ है। मैंने आपको अभी ये कहा ही नहीं हूं, मैंने आपको कहा ही नहीं हूं, क्या चीज नहीं कहा मैंने आपसे, ये नहीं कहा दो, अभी मैंने इसके बारे में आपसे डिस्कस ही नहीं किया। क्या डिस्कस नहीं किया मैंने आपको?
हाउ टू रिकॉर्ड, कैसे लिखना वो अभी डिस्कशन नहीं हुआ, और वेयर टू रिकॉर्ड, कहां लिखना है वो मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे लिखा जाता है और कहां लिखा जाता है वो अपन बाद में डिस्कशन करेंगे। कैसे लिखा जाता है और कहां लिखा जाता है वो अपन बाद में डिस्कस करेंगे। तो अकाउंटिंग करना, इसके हिसाब किताब है, अकाउंटिंग करना भी वर्ड सही नहीं है। मैं बोलता हूं आपको सिंपल, अकाउंटिंग का मीनिंग तो मैंने बोला ही नहीं हुआ, हम कल डिस्कस करेंगे। मैं आपसे ये कहता हूं कि अकाउंटिंग, ये जो हिसाब किताब है क्या है, रिकॉर्ड करना। क्यों रिकॉर्ड करना चाहते हैं? कि एज ए ह्यूमन बीइंग हमको याद नहीं रहता। तो क्या होता है रिकॉर्ड करना? Something in writing. What is something in writing? जो फाइनेंशियल नेचर का है। अच्छा, फाइनेंशियल नेचर का है, क्यों लिखते हो फिर आप? क्यों लिखते हो? इसीलिए लिखते हो कि हमको परफॉर्मेंस पता चले कि प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, इसको परफॉर्मेंस कहते हैं, ठीक है। ये प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, सो परफॉर्मेंस हुआ कि मेरे को प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, पता तो रहे बिजनेस में, ठीक है। और कैसे, हाउ टू रिकॉर्ड, कैसे लिखा जाता है, उसका एक तरीका होता है अकाउंट लिखने का, वो मैं सिखाऊंगा आगे। वेयर टू रिकॉर्ड, कहां लिखा जाता है उसको, कहां लिखा जाता है वो भी मैं आपको डिस्कस आगे करूंगा। अब आप इमेजिन करो, आज हम लोग ने ये बात करी कि भाई ये ऑर्गेनाइजेशन है, इतने लोग, फिर बिजनेस छोटी ऑर्गेनाइजेशन हो या बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हो, Non-profit ऑर्गेनाइजेशन अगर आप, या Non-profit ऑर्गेनाइजेशन बोलूं मैं, या फिर मैं आपसे क्या कहूं, Non-profit ऑर्गेनाइजेशन बोलूं, या फिर मैं आपसे कहूं कि वो आप लोगों का गवर्नमेंट है, इतने सारे लोग हैं, और या फिर सैलरीड पर्सन है, तो आप अपने आसपास सोचो, अपने आसपास। अभी ये नहीं सोचना आप लोगों को फर्स्ट डे तो अकाउंटिंग हिस्ट्री क्या है, बच्चे को ये नहीं पता अकाउंटिंग है हिस्ट्री में क्या बोलूं, उस किसने इन्वेंट किया और अपने को क्या करना, उसने इन्वेंट किया, मुसीबत हम पे पड़ना अपने को पड़ रहा है, ठीक है। वो सब अभी कनेक्ट करो कि आप इमेजिन करो, प्रैक्टिकल लाइफ से इसको कनेक्ट करो, आसपास अपने देखो और सोचो ऐसे, आप सोचो आपके पेरेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, हाँ यार घर पे इतने खर्चे होते होंगे, घर पे उन लोगों को क्या होता होगा, उन लोगों का उनके खर्चे होते हैं, आपके पेरेंट्स की इनकम होगी, कोई बिजनेसमैन होंगे या कोई सैलरी जॉब करते होंगे, तो उनके वो भी हिसाब किताब लिखते होंगे, लेकिन वो बहुत डिटेल में नहीं लिखते होंगे क्योंकि बिजनेस नहीं कर रहे, प्रॉफिट और लॉस नहीं फाइंड आउट कर रहे। लेकिन एक बिजनेसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो तो वो उन हिसाब किताब, उन ट्रांजेक्शन्स को क्या लिखता है, उन ट्रांजेक्शन को क्या करता है, लिखता है। मैं बार बार कह रहा हूं, वो लिखता हूं ट्रांजेक्शन, अभी आपको कुछ नहीं लिखना है, लेकिन ये सेम पीडीएफ क्लास खत्म है पंद्रह मिनट में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो अभी बस आप मेरी बात ध्यान से सुन, लिखना कुछ भी नहीं आपको। <coughs> फिर चाहे Non-profit ऑर्गेनाइजेशन वो भी अपना फाइंड आउट करें कितने इनकम और कितने एक्सपेंस हुए, क्योंकि जो डोनेशन रहते देते उन लोगों को हमको बताना होता है कि हमने कहाँ कहाँ उसको खर्च करे। उसके बाद हमने देखे कि ये जो गवर्नमेंट होती है वो भी रेवेन्यू कलेक्ट करती है और उनके भी क्या होते हैं यहाँ पे बहुत से एक्सपेंसेस होते हैं। अब जैसे कि मैंने आपसे ये अदानी ग्रुप का फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाया बताया, तो ये एनुअल रिपोर्ट है उन लोगों की फाइनेंशियल ईयर 21-22 की, एनुअल रिपोर्ट उनकी फाइनेंशियल ईयर 21-22 की। तो ये अदानी ग्रुप ने इतना कमाया, आप खुद इमेजिन करो, यहां पर लिखा हुआ है, यहां पे लिखा हुआ है कि 69,420.18 करोड़। वो करोड़ में हो, पैसा करोड़ में लिखा हुआ है, तो करोड़ इतने 69,420.18 करोड़, उतने करोड़ है, ठीक है। तो आप खुद सोचो, इतना बड़ा बिजनेस ये अदानी जो है, आप इतना बड़ा बिजनेस, हम जो यहाँ पे फिगर्स देख रहे हैं, ये कैसे उनको याद रहती है? As a human being is it possible? Possible नहीं है। अभी मैंने आपसे कहा कि ये पॉसिबल नहीं है, तो वो इसको क्या करते होंगे? रिकॉर्ड करते होंगे। रिकॉर्ड का मतलब समथिंग इन राइटिंग, लिखते होंगे। क्या हर चीज लिखते होंगे? अदानी जो ग्रुप है हर चीज लिखते होंगे, उनका एम्प्लॉय बड़ा अच्छा है, बड़ा अच्छे नेचर का है, लिखेंगे उसको? नहीं, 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 वो जो एम्प्लॉय है भाई उसके नेचर से मेरे को मतलब, मेरे को फाइनेंशियल नेचर वो लिखते होंगे उसको। हाँ हाँ, क्यों लिखते होंगे? अपना परफॉर्मेंस देखने कि परफॉर्मेंस मतलब प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। उन्होंने यहाँ पे फिर यहाँ पे एक्सपेंसेस लिखे हुए, आप उनकी ये एक्सपेंसेस लिखे हुए यहाँ पे, ठीक है, ये रिपोर्ट। अब उनको यहाँ पे क्या पता चला, उनका प्रॉफिट बिफोर टैक्स, तो उनको प्रॉफिट पता चल रहा है, प्रॉफिट फाइंड आउट कर। तो जब वो वहां पर लिखेंगे, जब उसको क्या करेंगे, वो वहां पे इनकम और एक्सपेंस, वो सारी चीजें, वो ट्रांजेक्शन, वो लेन देन, वो हिसाब किताब लिखेंगे, जब भी तो प्रॉफिट उनको क्या पता चलेगा, अदरवाइज उनके लिए पॉसिबल था क्या? नहीं। तो ये बड़ा बिजनेसमैन, छोटा हो या बड़ा, उसको लिखना जरूरी है। उसके बाद एक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, यहाँ पे उसका नाम है Non-profit ऑर्गेनाइजेशन, उसका नाम है गूंज। अब इनकी ये एनुअल रिपोर्ट है, ये 2021 का कोविड के पीरियड का है, वो जब पीक पे था, 2021 एनुअल रिपोर्ट है इनकी, ठीक है। अब ये एनुअल रिपोर्ट में यहाँ पे कहता हूँ फाइन 2021 की, ये अलग-अलग एरिया में Non-profit ऑर्गेनाइजेशन काम करती है, जनरली रूरल अपलिफ्टमेंट के लिए बहुत करते। तो जैसे मैंने यहाँ पे इनकी रिपोर्ट देखा, अब यहाँ पे एक सेकेंड रखेंगे, जैसे कि यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए इन्होंने खर्च किए, तो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए यहाँ पर इन्होंने बताया कि आपको कि यहाँ पे रोड बनाए ने, ठीक है, स्क्रीन पे देखोगे ब्रिज हो गए, वो हिंदी में पुलिया भी लिखा हुआ है वहां पे, पेन स्टैंड, बेंचेस है, फेंसिंग, बाउंड्री, कम्युनिटी हॉल बनाया, बस स्टैंड कर, तो ये इतने खर्च कर दी। तो ये आपका वहां पे डायरेक्ट कितना है, कितने परसेंटेज कौन से काम के लिए कितना उन्होंने खर्च वहां पे बताया, ठीक है। यहाँ पे उन्होंने टोटल इतने प्रोजेक्ट्स उनके, तो उसकी उन्होंने डिटेल्स दी कि प्रोजेक्ट किस पे, कौन से प्रोजेक्ट, कितने प्रोजेक्ट, कौन सी चीज के लिए कितने प्रोजेक्ट उन लोगों ने करे। उसी तरह यहाँ पे उन लोगों ने फिर यहाँ पे रूरल, रूरल लाइवलीहुड के लिए यहाँ पे कुछ अलग अलग एग्रीकल्चर के लिए उन्होंने करे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे उन्हें ऑक्यूपेशन एड प्रोवाइडेड, फिर animal husbandry, okay, micro shop setup, छोटी छोटी दुकानें लोगों को खोल के दी उन लोगों ने, ठीक है। यहाँ पे <coughs> देख रहे हो अंकल को, ये अंकल को देख रहे हो पकौड़े तल रहे है ना, इन लोगों ने थोड़ा थोड़ा क्या करे यहाँ पे उन लोगों को, लोगों को वन मिनट, ओके ओके, तो इस तरह के उन लोगों ने उसके बाद वो जो यहाँ पे और बहुत से एरिया में उनके डिजास्टर रिस्पॉन्स के लिए उन्होंने बहुत से काम किए, उन लोग की एनुअल रिपोर्ट है एक्चुअल। तो यहाँ पे कोई साइक्लोन आया था यहाँ पे, ये महाराष्ट्र, तो इसके साइक्लोन यहाँ पे वेस्ट बंगाल में, फिर बिहार में फ्लड आया था, छत्तीसगढ़ का फ्लड, तो अलग अलग एरिया में Non-profit ऑर्गेनाइजेशन ने गूंज काम किए हैं। अब आप खुद सोचो ये कहाँ से काम करता हूँ, आप सोचो ये कहाँ से इतना काम करता हूँ, कहीं ना कहीं से तो पैसा आएगा जब ही तो ये कर पाएगा ना। ऑब्वियसली Non-profit ऑर्गेनाइजेशन, इसको कहीं ना कहीं से पैसा आएगा जब ही तो इतना काम कर रहे, तो डोनेशन मिलता होगा, डोनेशन मिलता होगा, यस, और वो डोनेशन मिलके ही ये खर्च कर रहे। तो जिन्होंने भी डोनेशन दिए हैं बच्चों, तो वो डोनेशन जिन्होंने भी दिए बच्चों, ये डोनेशन उन्होंने जब दिए तो वो भी देखते होंगे कि भाई कहाँ का खर्च हो। ये लोगों को रिस्पॉन्स, गवर्नमेंट को भी बताना होता है कि हमारी ऑडिट्स होते हैं, ऑडिट्स मतलब checking. When you will become a chartered accountant, आपकी सिग्नेचर की इतनी वैल्यू रहेंगी जो आपका आज भी पता नहीं है, ठीक है। तो आप साइन करोगे, ये रिकॉर्ड करते, इन हिसाब किताब को लिखते, डोनेशंस आए कहाँ का, इन इन एरिया में कहाँ का खर्च हुए। और एज ए चार्टेड अकाउंटेंट जब आप बन जाओगे, उस पर आप क्या करोगे, अपनी साइन करोगे। सो ऑडिट रिपोर्ट्स कहते हो उसे। तो ये कहाँ से ये डोनेशन, तो इसको लिखना जरूरी है। तो मैं यहाँ पे जैसे इन लोगों की ऑडिट रिपोर्ट है, ठीक है, मैं ज्यादा यहाँ पे इसको नहीं, ऑडिट रिपोर्ट है नहीं, तो इन लोगों का यहाँ पे दिया हुआ है कि कितना इन लोगों का डोनेशन, यहाँ पे कितना डोनेशन इन लोगों को, एक सेकेंड, यहाँ पे कितना इन लोगों का ये डोनेशन आया, यहाँ पे दिया हुआ है डोनेशन, ये ऑडिट रिपोर्ट इन लोगों के, इतने रुपी, इतने अमाउंट, खूब अमाउंट है। अब जब when you will become a chartered accountant, तो आप इन जगहों पे क्या करोगे, इस पे आप ऑडिट करते हो। तो इतना इसको हिसाब किताब कौन करता हूँ, एज ए चार्टेड अकाउंटेंट आप अकाउंटिंग नहीं करते हो, एज ए चार्टेड अकाउंटेंट आप चेकिंग करते हो, आपकी वैल्यू इतनी होती है, आपकी सिग्नेचर की वैल्यू इतनी होती है, आप उसको चेक करते हो, उसको चेक करते हो बच्चों। अब क्या होता है यहाँ पे कि वो सही है कि नहीं है, और फिर अपनी सिग्नेचर करते हो। तो अपनी सिग्नेचर की बड़ी प्रैक्टिस करो, बड़ी अच्छी सिग्नेचर होना चाहिए आपकी, कि आपको जिंदगी में कहीं सिग्नेचर करो, और आपकी सिग्नेचर की इतनी वैल्यू, इतनी वैल्यू रहेंगी, जब आपके सामने वो ऑडिट क्लाइंट रहता है, क्लाइंट देखते रहते हैं सर ने साइन करे कि नहीं करे। आपकी इतनी, आपने एक बार साइन कर दिया, फाइनेंशियल स्टेटमेंट की वैल्यू रहती, जब भी उसकी वैलिडिटी आती कि कोई, कोई अभी तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट अगर आपके लिए साइंस वालों के लिए नया टर्म होगा, वो हिसाब किताब, वो प्रॉफिट और लॉस बिजनेसमैन बोलता है, लेकिन गवर्नमेंट उसके प्रॉफिट और लॉस को नहीं मानती। गवर्नमेंट कब मानती? जब कोई चार्टेड अकाउंटेंट उस पर साइन करता है, वो हाँ ये सही हिसाब किताब है। सो, ये कहाँ से, ये कहाँ से करते होंगे, ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे रूरल डेवलपमेंट, जो भी इन्होंने ऑर्गेनाइजेशन ने खर्च करे, तो इसका हिसाब किताब लिखते होंगे। क्या इनके लिए पॉसिबल है कि इस हिसाब किताब को याद रखना? नहीं सर, पॉसिबल नहीं है। आप सोचो, ये इंडिया हमारी इतनी बड़ी कंट्री, इस कंट्री को रन गवर्नमेंट करती है, उनको पैसा आता हो, कहां से पैसा लाते होंगे? तो ये हमारे <clears throat> ministry of finance, ministry of finance की ये रिपोर्ट है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जिसका फाइनेंस मिनिस्ट्री, उसकी रिपोर्ट है। मैं आपको बताता हूं इस रिपोर्ट में, ओके, अगर मैं यहाँ पे देखो, आपके स्क्रीन पे देखेंगे अभी, ये गवर्नमेंट ने टैक्स कलेक्शन करी, यहाँ पे टैक्स कलेक्शन करी थी फाइनेंशियल ईयर 20-21 में। अब आप देखो यहाँ पे गवर्नमेंट ने टैक्स कलेक्ट करी, कितना टैक्स कलेक्ट करी, अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ कितना टैक्स कलेक्ट करी गवर्नमेंट ने, तो यहाँ पे उसने कॉर्पोरेट इनकम टैक्स है, कॉर्पोरेट से कंपनीज जो उनसे इनकम टैक्स कलेक्ट करी, यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे four lakh fifty seven thousand fifty, इतना सा इन करोड़, ये फिगर्स किसमें, करोड़ में, सो four lakh fifty seven thousand fifty point two seven crore कहां से आया गवर्नमेंट को, हमारी इंडियन गवर्नमेंट को कहां से आया, कॉर्पोरेट इनकम टैक्स, कंपनीज उनसे टैक्स कलेक्ट। पर्सनल इनकम टैक्स, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा इनकम टैक्स four lakh sixty nine thousand three hundred and twenty, three hundred and twenty eight point seven eight. तो आपको यहाँ पे जो ये दिख रहा है ये कहां से आया बच्चे, ये उन लोगों का आपका <clears throat> दूसरा जो आपको दिख रहा है वहां पे वो का इनकम टैक्स आपका, तो कॉर्पोरेट से अदर देन कॉर्पोरेट इफेक्ट, तो टोटल आपको वहां पे, उसके बाद यहाँ पे टोटल डायरेक्ट टैक्स दूसरे टैक्सेस से यहाँ पर आए तो टोटल इतना कलेक्ट हुआ। उसके बाद जीएसटी दिख रहा है आपको, जीएसटी, तो जीएसटी से इतना five lakh forty eight thousand seven hundred and seventy seven crore rupees in crore है वो उतना आया। फिर नॉन जीएसटी को जिनको यहाँ पे फाइव लाख, जैसे कि आपको एक्साइज से, ठीक है, <clears throat> यहाँ पे five lakh twenty six thousand, thirty two crore, तो टोटल इनको ten lakh seventy four thousand eight hundred and nine crore, ये इतना इनको पैसा आया। तो गवर्नमेंट का रेवेन्यू, ये गवर्नमेंट का क्या है, रेवेन्यू। अब आप खुद सोचिए, कंट्री रन करना है, पैसा कहां से आएगा, टैक्सेस से आएगा ना। तो गवर्नमेंट ने कलेक्ट करी पैसा, टैक्सेस कलेक्ट करी। अब ये गवर्नमेंट क्या करती है, इसको खर्च करती है। रोड रहते हैं ना, ट्रांसपोर्ट रोड रहते हैं, हमारा कंस्ट्रक्शन इतना कंट्री में होता है, हेल्थ केयर पे होता है, एजुकेशन पे होता है, डिफेंस पे होता है, कितने खर्चे रहते हैं ना, सिक्योरिटीज कितने खर्चे होते हैं, वो खर्चे गवर्नमेंट फिर इन पैसों से करती है। अब आप इमेजिन करो इतना सारा खर्चा करती है गवर्नमेंट, हाँ इतना ज्यादा पैसा आता, इतना ten lakh seventy four thousand eight hundred nine crore, उतने करोड़ है वो, ठीक है, तो ten lakh seventy four thousand eight hundred nine नहीं है, करोड़ है वो। इतना पैसा आता, इतना पैसा आता, क्यों? क्योंकि भाई कंट्री भी हमको रन करना है, फिर गवर्नमेंट वो पैसा खर्च करती है। ओके, अब इमेजिन करो ये जो गवर्नमेंट थी, क्या हमारी गवर्नमेंट के लिए ये पॉसिबल है? इतने बड़े बड़े अमाउंट, इतने बड़े बड़े जो हिसाब किताब होते उसको याद कर ले। इमेजिन करो इतनी बड़ी फिगर को क्या एज ए ह्यूमन बीइंग हमारे लिए पॉसिबल है याद करना? पॉसिबल याद करना नहीं है। तो गवर्नमेंट ने कहां से फिगर दी? गवर्नमेंट भी इसको क्या करती होगी, रिकॉर्ड। मैंने what do mean by record? Record means something in writing, something in what?
राइटिंग। अच्छा, और कौन से जो फाइनेंशियल नेचर के, आप देख रहे हो यहाँ पे फाइनेंशियल नेचर के पैसा है, okay, record something in writing, इनको पैसा आया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे उसको क्यों, क्योंकि आपको पता तो रहे कि यहाँ पे कितना हमारे पास पैसा है, कितना पैसा हमारे पास से गया है। तो गवर्नमेंट भी हमारी ये हिसाब किताब लिखती है। जिस तरीके से एक Non-profit ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी हिसाब किताब लिखना जरूरी होता है, उसी तरह गवर्नमेंट के लिए भी हिसाब किताब लिखना जरूरी होता है, और फिर बिजनेसमैन के लिए, फिर चाहे छोटा बिजनेसमैन हो या बड़ा बिजनेसमैन हो। सो आपने आज हम लोग ने सिर्फ ये डिस्कस करें कि आप लोगों को <clears throat> अकाउंटिंग, यहाँ पे अकाउंटिंग ये हिसाब किताब लिखना क्यों जरूरी होता है। कल हम देखेंगे कि अकाउंटिंग का मीनिंग क्या होता है, अकाउंटिंग का मीनिंग क्या होता है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी एक दो दिन शायद आपको होमवर्क ना मिले क्योंकि शुरुआत का डिस्कशन है, basic structure step by step आगे बढ़ेंगे। एक दो दिन शायद होमवर्क, फिर होमवर्क मिलना शुरू होगा। रोज जैसी क्लास शुरू होंगी तो मैं आपको पिछले दिन जो होमवर्क दूंगा वो मैं पहले आपसे पूछूंगा कि आपको कोई होमवर्क जो दिया तो उसमें कोई डाउट, होमवर्क करे क्या? अगर आपने होमवर्क कर नहीं करे तो क्लास में आने का नहीं, नेक्स्ट बिना होमवर्क करे क्लास में आपको आने का नहीं। होमवर्क अगर आपने कर ली तो ही आपको क्लास में, नेक्स्ट डे मैं रोज पूछूंगा होमवर्क किए गए, अपने आप से ईमानदार रहे। रोज मैं पूछूंगा आपने होमवर्क किए गए, और अगर होमवर्क करे होंगे तो ही आपको नेक्स्ट डे क्या करना पड़ेगा, उसको क्लास में डेली होमवर्क। तो जैसे जैसे मेरा होते जा रहा है वैसे वैसे क्या होना चाहिए, आप लोगों का भी साथ साथ में होना, साथ साथ में आप लोगों का भी होना चाहिए, इस चीज आप ख्याल रखें। तो जैसे जैसे मेरा होते जा रहा है यहाँ पे, वैसे वैसे आप लोग भी साथ साथ में करते जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे मैं जैसे आज क्लास फर्स्ट डे हमारा, तो मैं आपसे अगर जो चीजें मैंने आपको बताया कि वो आपको लेके आना है, तो स्टेशनरी में जो आपको बोला फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड पेजेस के दो नोटबुक पेन जो मैंने आपसे कहा वो आज जाके परचेस कर लूंगी, ठीक है। अगर आज आपको कोई भी डाउट होगा, मैंने जो आपसे कहा, तो डाउट आप मेरे से लाइव चैट में जो आपको ऑप्शन दिया गया आप वहां पे डाउट को पूछ सकते हैं, ठीक है। आप वो डाउट को क्या कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप यहाँ पे पूछेंगे, ओके। सो अगर डाउट है तो बोलो, नहीं है तो नहीं बोलो, okay. Any doubt, any doubt? No sir, no sir, okay okay. Any doubt? No sir, ठीक है भाई, ओके, ठीक है, ओके, <clears throat> ठीक है, नो डाउट। स्टूडेंट कह रहे सर कोई डाउट नहीं है, ठीक है। सो हम लोग यहाँ पे <clears throat> डिसिप्लिन सबसे इंपॉर्टेंट है। आप अभी CA Foundation में आए, नन्हे मुन्ने से छोटे से बच्चे हो, अभी ट्वेल्थ के बाद जैसा अभी ट्वेल्थ पास हुए होंगे आप लोग, और अभी छोटे से अभी बहुत ख्वाब है आपके दिमाग में सर ये अचीव करें, सीए बने। बिलीव, आप मेरी बातों को बहुत ध्यान से सुनना। रोज जो मैं आपको कह रहा हूँ, अभी एक दो दिन होमवर्क नहीं रहेगा, फिर आपको होमवर्क मिलना शुरू होगा। डेली रोज होमवर्क करो और खूब ख्वाब सोचा करो कि हाँ सर हमारा ड्रीम है सीए बना, अभी जर्नी शुरू हुई है, अभी फर्स्ट स्टेज पे आप ड्रीम है कि सीए कर रहे हैं आप। मैं जैसे जैसे आपको कहते जाऊंगा उसको आप ध्यान से मेरी बात को आपने सुनते जाना और उन चीजों को जो रोज बोल रहा हूँ उसको आपने करना। और ख्वाब बहुत सोचना, हाँ सर करना है। और कोई ये जो CA Foundation है कोई ऐसा कोई बहुत भारी नहीं है, मैं सच कह रहा हूँ। जो मैं आपको चीजें बोल रहा हूँ बस उन बातों को आपने मेरी ध्यान से सुनना और रोज जो मैं आपको बोल रहा हूँ उनको ध्यान से आपने करते, जो होमवर्क जैसा आपको जो बोला करना है वो आपको करना रहेगा। अभी जो फर्स्ट डे सेकेंड डे तो डाउट नहीं, क्वेश्चन शुरू करूंगा तो फिर आपको डाउट्स आना शुरू होते हैं, अगर तो आप यहाँ पे डाउट लिखो, नेक्स्ट डे होमवर्क तो होमवर्क करके ही आपको, बस इतना डिसिप्लिन रखो, ये डिसिप्लिन रखो। मैं आपको कह रहा हूँ कि मेरा टारगेट है कि आप लोग कितना स्कोर करो, 90 प्लस इन अकाउंट्स। हमारा टारगेट कितना है कि आप लोग को कितना करना है, स्कोर करना चाहिए, 90 प्लस इन अकाउंट्स आपको स्कोर करना है, ये टारगेट है आपका और आप कर सकते हो। फिर चाहे आप एवरेज स्टूडेंट थे, बिलो एवरेज थे, कि बहुत शार्प हो आप, जैसे भी स्टूडेंट थे, बस मेरी बातों को सुनो। ये मेरा ये टारगेट है कि आपने 90 का टारगेट लेके चलो हर एक स्टूडेंट के लिए। पीछे पड़ा रहूंगा, होमवर्क करे नहीं करे, सारी चीजें मैं आपसे पूछते रहूंगा और उसके बाद आप लोग 90 का हम लोग का टारगेट हम लोग का स्कोर करना है। मैं उम्मीद करता हूं कि दूसरे जो सब्जेक्ट उसमें भी आप बहुत मेहनत करो, उसमें भी बहुत अच्छा स्कोर करो। तो एम बहुत हाई रखो, आपका एम रखो आप लोग यहाँ पे सिक्स, आपका फोर, आपका एम जैसे अकाउंट में ठीक है 90 प्लस इन अकाउंट्स में टारगेट, लेकिन आप दूसरे सब्जेक्ट्स में भी रखो और आपका टारगेट रखो कि 400 में 350 प्लस लाना है, 360 प्लस लाना है, ये आपका टारगेट है, 350 360 टारगेट सेट करके चलो। और वैसे ही आपको मेहनत करना रहेगा, वैसे ही आपको क्या करना, मेहनत करना रहेगा। ओके, सो इस तरीके से आप लोग, ओके, इस तरीके से आप लोग रेगुलर जो आपको क्लास में पढ़ा रहा है उसको पढ़ना रहेगा, होमवर्क जो दूंगा वो आपको करना रहेगा। और इसकी आपको जब मैं आपको बोलूंगा कि हाँ भी आपको लिखना है, जब भी आपको लिखना रहेगा, उसके अलावा उसके अलावा आपको लिखने की जरूरत नहीं रहेगी। क्यों? क्योंकि आपको सारी चीजें जो पीडीएफ है तो सारी की सारी चीजें जो आपको रोज मैं आपको कहूंगा वो आप लोग को रोज करना रहेगा। तो जो आपको होमवर्क दिया गया उसको होमवर्क प्रॉपर करना है और बहुत ही आसानी से हम लोग का अकाउंट का सिलेबस खत्म हो जाएगा। और एम आपका बहुत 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 हाई ना, हम स्क्रैच से शुरू करके एडवांस लेवल तक जाएंगे और बस डिसिप्लिन आप लोग में रहना चाहिए। तो आज का सेशन मैं यहाँ पे खत्म करता हूँ। कल हम लोग फिर 4:30 को मिलेंगे और फिर आगे का हम लोग डिस्कस करेंगे। बुक आपकी डोंट वरी, बुक कई स्टूडेंट्स को मिल गई, कुछ बुक कुछ बच्चों को नहीं आई, तो मैं फर्स्ट चैप्टर की पीडीएफ शेयर कर दूंगा, आपको वहां पे पीडीएफ भी मिल जाएंगी, लेकिन एक दो दिन में आपको बुक वो आ जाएंगी। जो चीजें कहूँ आज वो जाके परचेज मार्केट से कर लेना। तो आज का सेशन हम लोग यहाँ पे खत्म करते। Take care, bye bye, bye bye all of you.